कुछ हमने ऑलरेडी पढ़ाई की थी लास्ट क्लास में, क्योंकि एक क्लास हमने ऑलरेडी शुरू कर दिया है। मैं कुछ आपसे फटाफट से सवाल पूछूंगी, you have to try to respond, okay? Even if I am not listening you have to prompt. ये बहुत ज्यादा जरूरी होता है लॉ के क्लास में कि हम चुप ना रहें, ठीक है, हम बोलते रहें। <clears throat> ओके, तो मेरा पहला सवाल, फोकस करना और ढंग से सोच समझ के जवाब देना, okay? We're just trying to recall what we have done in our last class with first a few set of questions and then we will revise. तो मैंने क्या किया है, I example, let's take an example. I formed a company with 3 students. ठीक है, मैंने कंपनी बनाई आप में से किसी 3 के साथ मिलके, एक हमें अच्छा आइडिया आया तो मैंने एक कंपनी बनाई। हमारी कंपनी में कितने लोग हैं, कितने हुए टोटल? 4 मेंबर्स हुए। आई ये कहां से 2 और 3? I formed a company with 3 of my students, तो टोटल कितने हुए? 1 प्लस 3। अब ये थोड़ा ना मैं सिखाऊंगी, तो टोटल कितने हुए? चार, चार मेंबर्स हुए। ठीक है, ये सवाल नहीं था मेरा, सवाल तो अभी आने वाला है यार। तो टोटल 4 मेंबर्स के साथ हमने क्या किया, एक कंपनी शुरू की। क्या हम एक प्राइवेट कंपनी बना सकते हैं 4 मेंबर्स के साथ? हाँ या ना? ऑफ कोर्स मैम, क्योंकि मिनिमम नंबर ऑफ मेंबर्स हमें 2 चाहिए और मैक्सिमम 200 चाहिए। आप 2 से 200 के स्लॉट में बैठ रहे हो, तो हमने क्या किया, एक प्राइवेट कंपनी बनाई। बिल्कुल हम बना सकते हैं, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। थोड़े टाइम बाद मुझे क्या लगा, अरे यार मैं कहाँ फंस गई इन बच्चों के चक्कर में, ये तो खुद भी डूबेंगे मेरे को भी डुबाएंगे। तो मेरा मन क्या, क्या करती हूँ, धीरे से अपने सेल, अ, शेयर्स को सेल कर देती हूँ और निकल लेती हूँ। ठीक है, तो मैंने क्या किया, किसी को पकड़ा और अपने शेयर्स बेच दिए। मैंने कहा यार ये कंपनी का मेंबर मैं तो नहीं बनना चाहती, ये 3 बच्चे हैं, पता नहीं क्या करेंगे लाइफ में, फोकस भी क्लियर नहीं है, सुबह उठते हैं 8:30 बजे सो के। तो मैंने क्या किया, शेयर्स थोड़े से सेल कर दिए और मैं निकल ली। अब अगले दिन आप मिले, भाई मीटिंग वीटिंग होने वाली थी, सारे मेंबर्स मिलेंगे, डिसाइड करेंगे। आपने देखा शिवांगी मैम की जगह कोई और बैठा है, आप भी हैरान परेशान हो गए कि अरे यार हमने तो और कोई नहीं जमता, हमने तो मैम के साथ मिलके कंपनी खोली थी कि मैम का विजन थोड़ा सा मिलेगा, मैम तो निकल ली, अब हम क्या करें। आपको क्या लगता है ये सिचुएशन में मेरा शेयर्स को सेल करना टू एनी अदर और any third party is correct और इनकरेक्ट? क्या मैंने सही किया या मैंने गलत किया?
इनकरेक्ट, इनकरेक्ट, गलत गलत गलत, मैम आपने सरासर गलत किया हमारे साथ। मतलब क्या मैं अपने शेयर्स बेच ही नहीं सकती? मतलब अगर मुझसे लाइफ में कोई गलती हो गई, मान लो मैंने कंपनी आपके साथ बना ली, उसके बाद मेरा नहीं मन किया, मेरे को नहीं जम रही है कंपनी, तो क्या मैं फंस गई, लाइफ लॉन्ग फंस गई? मान लो मैंने पचास हजार रुपये कंट्रीब्यूट किया था, पचास हजार रुपये के शेयर्स इशू हुए थे, पचास पचास हजार सब बच्चों ने किया था, या किसी ने बीस किया था, किसी ने दस किया था, कुछ भी किया था, तो क्या मैं फंस गई, मैं बाहर नहीं निकल सकती? इसका सोल्यूशन क्या है? निकल सकते हो मैम। कैसे निकलेंगे? कैसे निकलेंगे? विद एक वर्ड है जो हमें याद रखना है, एंड दैट इज कंसेंट। हर जगह कंसेंट बहुत जरूरी होती है, विद कंसेंट, ठीक है। दूसरी चीज, मान लो फ्लिपकार्ट है, फ्लिपकार्ट कल हमने स्टैब्लिश किया था ना कि फ्लिपकार्ट कैसी कंपनी है, Flipkart is a private company और a public company, Flipkart India private limited है ना, so it's a private company. इतनी बड़ी प्राइवेट कंपनी है, आपको क्या लगता है इसको फंड्स की जरूरत नहीं पड़ती होगी, पैसे नहीं चाहिए होंगे और एक्सपैंड करने के लिए चाहिए होंगे? तो क्या ये सिर्फ एक सोर्स ऑफ फंडिंग से रिस्ट्रिक्टेड रहेगा कि बैंक से जाओ, बैंक से लोन ले लो? क्योंकि पब्लिक के पास तो ये जा नहीं सकते। पब्लिक के पास जा सकते हैं क्या पैसे लेने? नहीं जा सकते। क्यों? क्योंकि आपकी प्राइवेट कंपनी है, तो आप पब्लिक ऑफर नहीं कर सकते। तो क्या करेंगे? आप लोगों को पता है कि फ्लिपकार्ट को किसी ने थोड़े टाइम पहले एक्वायर किया था, ऐसा कुछ न्यूज आई थी, थोड़े टाइम नहीं मतलब बहुत टाइम पहले मैं बोल सकती हूँ, कुछ याद है? क्या याद है? हाँ, आंसर्स तो मुझे सही आ रहे हैं, वॉलमार्ट वॉलमार्ट वॉलमार्ट। तो क्या हुआ, ये क्या हुआ? फ्लिपकार्ट ने भी अपने शेयर्स किसी को सेल किए है ना, किसी को दिए और बहुत बड़ी फंडिंग रेज की। इसको हम क्या कहते हैं? यहाँ पे भी शेयर्स दिए ना। तो आप एक बात अपने दिमाग में कहीं ना कहीं बैठा लो कि जब हम इशू ऑफ शेयर्स की बात करते हैं तो ये प्राइवेटली भी दिए जा सकते हैं और ये पब्लिक ऑफर के माध्यम से भी दिए जा सकते हैं to public. Get my point? बस थोड़ा सा बैक ऑफ द माइंड रखना है, अभी इसका कंसेप्ट हमने नहीं पढ़ा है, अभी हमें शेयर्स इशू ये सब कुछ भी नहीं पता है, ठीक है। बस हम एक पॉइंट कहीं ना कहीं दिमाग में रख रहे हैं कि ऐसा नहीं है कि प्राइवेट कंपनीज छोटी होती है, प्राइवेट कंपनीज बहुत बड़ी हो सकती हैं और प्राइवेट कंपनीज के पास भी सोर्सेज ऑफ फंड हो सकते हैं। The one thing that they have, they don't have और is prohibited is public offer. Public offer आप नहीं कर सकते, ठीक है। अच्छा, अब एक और सवाल, एक कंपनी है, let's say A B C private limited, लिखो, it has 199 members. ABC Private Limited, it has 199 members.
Abhi wants to purchase share of this company but insists on joint holding with his wife. Will it amount to contravention of section 2 clause clause 68? Very good. ठीक है। अब बहुत सारे in fact I would say जो न्यू एज कपल्स होते हैं ना, वो क्या करते हैं, हर काम साथ में करते हैं। तो मिस्टर अभी जो हैं उन्होंने कहा कि मेरे को शेयर्स तो परचेज करने हैं, बट मेरी क्या होगी, जॉइंट होल्डिंग होगी, मैं और मेरी वाइफ जो है हम दोनों शेयर्स खरीदेंगे, जॉइंटली खरीदेंगे, मतलब एक शेयर पे हम दोनों का आधा आधा हक होगा, ऐसा उन्होंने कहा। ठीक है। ऑलरेडी इस प्राइवेट लिमिटेड कंपनी में कितने मेंबर्स हैं, 199 मेंबर्स हैं। ठीक है। अब 199 में अगर दो मेंबर्स और जुड़ जाएँगे तो क्या हो जाएगा, 201 मेंबर्स, हाँ या ना? और लिमिट कितनी है, 200 तक की है, मतलब मैक्सिमम 200 मेंबर्स हो सकते हैं, ऐसा नहीं है कि 200 अलाउड नहीं है। In a private company there can be maximum 200 members. 200 से ऊपर गए तो आप प्राइवेट कंपनी नहीं रहोगे, आपको पब्लिक बनना पड़ेगा, आपके सारे प्रिविलेजेस छिन जाएँगे। अभी बताऊँगी कि क्या प्रिविलेजेस या एग्जेम्पशंस भी मिलते हैं। तो बताओ क्या किया जाए, क्या ये कॉन्ट्रावेंशन हो जाएगा, हाँ या ना? हाँ या ना? क्या ये कॉन्ट्रावेंशन होगा? पक्का नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि joint holders are counted as one. Come on everyone, repeat with me. Joint holders are counted as one. ये रिपीट करोगे ना तो ये लिखने में आसानी रहेगी, क्योंकि बच्चे आधे कहाँ फेल होते हैं जब वो लिख नहीं पाते हैं। ठीक है, और लिख इसलिए नहीं पाते क्योंकि उनको समझ ही नहीं आता सेंटेंस कैसे फ्रेम करना है मैम। तो ये हमारे कीवर्ड्स हैं जो निकल के आए हैं, joint holders are counted as one single member. यही तो लिखना है एग्जाम में। समझ में आई बात? चलो ठीक है, एक क्वेश्चन, अम, और पूछती हूँ, ठीक है, पूछो।
चलो यहाँ पूछती हूँ। ABC Private Limited has 150 members. हम दो हमारा एक। इंग्लिश अच्छी हो तो बेनिफिट क्या यार, ये चैट में इन लोगों की अलग ही बातें शुरू हो जाती है कुछ। हम दो हमारे एक, भाई फैमिली प्लानिंग बाद में करना। ABC Private Limited has 150 members. Okay, um, 60 employees of the company, or write it this way, company intends to issue shares to 60 employees of the company. पहला सवाल, can it do so? क्या ये कर सकती है, हाँ या ना? बड़ा सिंपल सा सीधा सा सवाल, कर सकती है? किसी को कोई कंफ्यूजन है इसमें? नहीं है। क्यों? क्योंकि इंप्लॉइज तो एक्सेप्शन में आते हैं। तो अगर हम 150 में 60 ऐड करेंगे, पहली बात तो हम 60 ऐड ही नहीं करेंगे, क्योंकि जब हम लिमिट ऑफ 200 मेंबर्स चेक करते हैं, वी डोंट काउंट द एम्प्लॉइज। तो 150 मेंबर्स हैं, 150 ही रहेंगे। Employees are not counted in the limit of 200, employees are excluded from the limit of 200। तो यहाँ पे can it do so, the answer is a big yes, बिल्कुल मैम ये कंपनी कर सकती है। दूसरी चीज, एक सेकंड सवाल इसमें पूछ रही हूँ। सेकंड सवाल क्या है? Um, let's say out of these 60 employees, 52 employees, employees left the company and joined another company. Do ABC Private Limited required to convert itself into public company? Comment. चलो दूसरा सवाल मेरा, आउट ऑफ दीज 60 एम्प्लॉयज 52 एम्प्लॉयज ने कंपनी छोड़ दी, मतलब अब वो कंपनी के एम्प्लॉयज नहीं हैं, राइट? कंपनी के पास 150 मेंबर्स थे, हमने कहा एम्प्लॉयज काउंट नहीं होते हैं, तो जो 60 शेयर्स आपने एम्प्लॉयज को इशू किए हैं वो 200 की लिमिट में काउंट नहीं होंगे। उसके बाद पता चला कि उसमें से 52 एम्प्लॉयज तो छोड़ के चले गए, तो क्या अब वो 52 एम्प्लॉयज 200 की लिमिट में काउंट हो जाएंगे? क्योंकि अभी उनके पास शेयर्स हैं हमारी कंपनी के, वो शेयर होल्डर हैं हमारी कंपनी के, वो मेंबर हैं हमारी कंपनी के, पर वो हमारे एम्प्लॉयज नहीं है। वो एम्प्लॉयज नहीं है तो उनको 200 की लिमिट में काउंट कर लेते हैं। तो ये टोटल हो जाएगा 202, मतलब ये 200 के पार हो गया। तो अब इसको पब्लिक कंपनी बनानी पड़ेगी। पक्का सबको समझ में आ रहा है? नहीं मैम, क्या आप अंड बंड बोल रहे हो, कुछ भी नहीं करना पड़ेगा। क्यों नहीं करना पड़ेगा? क्योंकि जो एम्प्लॉयज हैं वो भी 200 की लिमिट में काउंट नहीं होते हैं, और जो एक्स एम्प्लॉयज हैं, हम एक्स एम्प्लॉयज नहीं लिखेंगे एग्जाम में, हम क्या लिखेंगे? Persons who were formerly in employment, या फॉर्मर एम्प्लॉयज भी हम लिख सकते हैं, बट हम एक्स एम्प्लॉयज नहीं लिखेंगे। देखो एक्स की यादें कहीं पे भी अच्छी नहीं होती हैं, ठीक है, तो एक्स को छोड़ देना है, आगे बढ़ना है, राइट? समझ में आई बात? चल ओके एवरीवन, एक क्विक रिकॉल करते हैं अभी तक हमने जो पढ़ा है और उसके बाद हम बढ़ते हैं आगे। मैं आपसे सिर्फ सवाल पूछती जाऊंगी और आपको सिर्फ जवाब देते जाना है, ओके? जवाब मैं सुन रही हूं या ना सुन रही हूं, डजेंट मैटर। इमोशनल डैमेज, हाय ये सब बातें तो बड़ी जल्दी समझ में आती है। कंपनी, कंपनी किस सेक्शन में डिफाइंड है? सेक्शन 2 क्लॉज 20। कंपनी का मतलब क्या होता है? What is the definition of company? Company means companies incorporated under this act और प्रीवियस कंपनी लॉ, राइट? कंपनी के फीचर्स हम नहीं रिकॉल कर रहे हैं। क्या कंपनी सिटीजन होती है? क्या कंपनी का रेसिडेंशियल स्टेटस होता है? हाँ, ऐसे नाना में झटके में नहीं बोलते ना, कंपनी का रेसिडेंशियल स्टेटस होता है, कंपनी की डोमिसाइल होती है, कंपनी की कंपनी सिटीजन नहीं होती है, राइट? एमसीए या कंपनीज एक्ट में मंदिर कौन होता है? आरओसी होता है। आरओसी क्या करता है? आरओसी कंपनीज के रिकॉर्ड्स को दर्ज करता है। आरओसी के ऊपर कौन होता है? रीजनल डायरेक्टर, आरडी, है ना। रीजनल डायरेक्टर क्या करता है? आरओसी की वर्किंग को सुपरवाइज करता है। हमारी कौन सी मिनिस्ट्री है जो कंपनीज एक्ट को या इसके रूल्स वगैरह सब चीजें बनाती है? MCA, ministry of corporate affairs, ठीक है। इसमें जो जुडिशियरी हैंडल करता है वो कौन है? क्या कोर्ट्स हैं या कुछ स्पेशल जुडिशियरी बना है? एनसीएलटी। एनसीएलटी का फुल फॉर्म क्या होता है? नेशनल कंपनी लॉ ट्रिब्यूनल, ठीक है। ओके, कंपनीज एक्ट में कितने सेक्शंस हैं?
470 सेक्शंस, ठीक है। प्राइमा फेसी 470 ही हमको दिखते हैं, अब बीच बीच में और आ गए हैं तो total number of sections obviously four, uh, eighty four शायद, uh, आता है, बट लगभग उतना ही आता है। चैप्टर्स कितने हैं? 29 चैप्टर्स। शेड्यूल्स कितने हैं? शेड्यूल्स कितने हैं? 7 शेड्यूल्स, ठीक है। अच्छा, बहुत अच्छी बात। <clears throat> क्या ये एक्ट पूरे इंडिया पे लगती है या जम्मू एंड कश्मीर पे नहीं लगती है? It extends to whole of India and it extends to what type of companies? Companies incorporated under this act or previous company law. उसके बाद तीन स्पेशल तरीके की कंपनीज, कौन सी तीन? बैंकिंग, इलेक्ट्रिसिटी और इंश्योरेंस, है ना। बैंकिंग, इलेक्ट्रिसिटी और इंश्योरेंस पे क्या सारे प्रोविजंस लगेंगे कंपनीज एक्ट के? हाँ, सारे लगेंगे, पर अगर इनकंसिस्टेंसी होगी तो क्या होगा? Specific act shall prevail over companies act, है ना। तो उनकी जो स्पेसिफिक एक्ट है वो लग जाएगी। और क्या हमने पढ़ा था, और किस पे लगता है? Companies, any other companies governed by special act, या फिर वो बॉडी कॉर्पोरेट जिसको सीजी ने नोटिफाई किया हो। तो किसको नोटिफाई किया है? दो बताया था मैंने, कुछ याद है? याद है ना? एफसीआई और एनएचएआई, ठीक है, वेरी गुड, चलो बहुत अच्छी बात है। प्राइवेट कंपनी का थोड़ा सा हमने रिकॉल ऑब्वियसली कर लिया है through the examples. Now before we proceed further, मैं एक प्राइवेट कंपनी का अगेन क्वेश्चन है जो आपके साथ करना चाहती हूँ। I am not giving you the question, I will display the question on screen, ठीक है, और उसके बाद हम इसकी आंसर राइटिंग करेंगे। Okay, the very first answer that we are writing in our class. तो बहुत कुछ मुझे अभी आपको समझाना है। <clears throat> सबसे पहले type of questions, this is something that you have to write, लिखो type of questions asked in exam. I'm talking about the descriptive part. I'm not talking about the, uh, objective part. Ma'am, it's my first class. कितने pages leave करूँ पहले के लिए? दो तीन pages आप leave कर सकते हो. You can see the first class. We haven't done a lot of writing part in the first class. Okay, chalo. So we have direct questions and we have case study. In case study also, we have two types of questions.
Um, single question और डिवाइडेड इन पार्ट्स। जैसे हमारा ये एक का एक क्वेश्चन होता है और यहाँ पे जब मैं डिवाइडेड इनटू पार्ट्स बोल रही हूँ ना, तो हमारी एक ऐसे केस स्टडी होती है और उसके बाद ऐसे धीरे से पूछता है। समझ में आई बात? इस तरीके के क्वेश्चंस भी बहुत ज़्यादा आते हैं हमारे एग्जाम में कि फर्स्ट पार्ट सेकंड पार्ट, तो उसको एड्रेस करने का तरीका और राइटिंग का तरीका अलग होता है। ठीक है, आज अभी जो हम क्वेश्चन पिकअप करने वाले हैं वो हम ये क्वेश्चन पिकअप करने वाले हैं। Okay, but before that what we need to know is how to write case study answers. Case study और केस लॉ में डिफरेंस होता है। I hope you all know that. Case study का मतलब भाई कोई भी एक सिचुएशन बना दी गई है, एक फिक्टिशियस सिचुएशन, जिस सिचुएशन के बेसिस पे हमको आंसर करना है अपना, उससे रिलेट करके। और केस लॉ का मतलब क्या होता है? जजमेंट्स। हर दिन कोर्ट में कितने केसेस चलते हैं, हर एक चीज एक्ट में लिखी हो ये जरूरी नहीं है, या एक्ट को कभी-कभी इंटरप्रेट करता है ना, जो हमने कहा था कि गवर्नमेंट का जो जुडिशरी ऑर्गन होता है वो क्या करता है, इंटरप्रिटेशन वाला काम करता है। तो कोर्ट के पास हम जाते हैं, देखिए इसने मेरे साथ ये किया, उसने वो किया, ये तो ये कह रहा है, कानून ये कहता है, कानून की नजर में हम सही है, तो कोर्ट फाइनली अपना जजमेंट सुनाते हैं कि हाँ इस केस में ये डिसाइड हुआ था। ठीक है ना। ऐसे हमने अगर बात करो इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट में तो बहुत सारे केस लॉज आपने पढ़े होंगे, है ना। तो वो क्या होता है, केस लॉ होता है, वो जजमेंट होता है। Salomon versus Salomon, actually it is separate legal entity के उस पे रिस्पेक्ट में समझो आप, तो ये बहुत ही फेमस केस लॉ है। तो हम यहाँ पे केस स्टडी आंसर्स की बात कर रहे हैं। कोई मुझे बता सकता है कि केस स्टडी आंसर्स कैसे लिखते हैं? पढ़ा है ना, पढ़ा है कि नहीं पढ़ा है सबने? आता है लिखना, आता है? हाँ चलो बताओ। प्रोविजन, जो जो बोलते जाओगे मैं लिखती जाऊंगी। Provision, provision, facts, provision, facts, आगे कंक्लूजन। देखो कुछ बच्चे ऐसे बोलते हैं, कुछ ऐसे भी बोलते हैं कि प्रोविजन लिखेंगे मैम, फिर फैक्ट्स लिखेंगे, उसके बाद एनालिसिस करेंगे और उसके बाद कंक्लूजन करेंगे।
है ना। हाँ, provision, facts, explanation, conclusion. So ideally अभी तक आपने क्या पढ़ा है कि हमें चार पार्ट में इसको डिवाइड करना चाहिए, है ना, हमारे आंसर्स को चार पार्ट में डिवाइड करना चाहिए, ठीक बात है। आइडियल आंसर राइटिंग हम इसी को कहते हैं। पर अब आते हैं भाई प्रैक्टिकल एस्पेक्ट पे। प्रैक्टिकली ये एक ऐसी चीज है जो पॉसिबल नहीं होती है। आपको तीन नंबर का क्वेश्चन पूछा है यार, तीन नंबर में आप चार पैराग्राफ में कहाँ डिवाइड करने जाओगे? It is something which is not possible. अब सवाल ये उठता है कि मैम अगर इसमें से कुछ मिस करेंगे तो क्या हमारे नंबर कटेंगे? मैं आपको बताऊं, नंबर सिर्फ दो चीजों पे होते हैं आउट ऑफ दीज फोर पैराग्राफ्स। अगर स्टेप मार्किंग की आप बात कर रहे हो, जैसे इंस्टीट्यूट अवॉर्ड करती है, तो सिर्फ दो चीजों पे नंबर देती है। किस पे देती है? प्रोविजन पे और कंक्लूजन पे। फैक्ट्स और एनालिसिस का आइडियली हमारे आंसर राइटिंग में बहुत मेजर रोल नहीं होना चाहिए। समझ में आई बात? प्रोविजन और कंक्लूजन, इन्हीं दो चीजों पे हमें ध्यान देना है। अगर हम फैक्ट्स और एनालिसिस नहीं लिखेंगे, इट डजेंट मैटर। हाउएवर, हम ऐसा नहीं कर सकते ना <clears throat> कि प्रोविजन लिखा और लिख दिया लास्ट में येस और नो, या contention of director is correct, ऐसे तो नहीं लिख सकते। कनेक्ट तो करना पड़ेगा ना आंसर को, प्रोविजन और कंक्लूजन को कनेक्ट करना पड़ेगा। तो कनेक्शन के लिए जितनी चीज जरूरी है, आज से आप गांठ बांध लो कि आप सिर्फ उतनी ही चीज लिखोगे, because you have limited time. समझ में आई बात? तो भूल जाओ ये मनोहर कहानियां जो सुनाई गई थी कि चार पैराग्राफ में लिखना है, बिल्कुल भी नहीं लिखना है, ठीक है। इस बात की मैं आपको गारंटी दे रही हूं। आपके लिए इंपॉर्टेंट है प्रोविजन और कंक्लूजन, और बीच का सिर्फ कनेक्शन स्टैब्लिश करना है। तो ये जो फैक्ट्स और एनालिसिस है ना, इसकी जगह हम लिखेंगे कनेक्शन। इन दोनों के बीच का सिर्फ और सिर्फ हमें कनेक्शन स्टैब्लिश करना है। समझ में आई बात? ठीक है। अगर मैं आपको ऐसे दिखाऊंगी, आई थिंक मेरे पास होगा, हाँ ये देखो, अगर मैं ऐसे आपको दिखाऊंगी ना तो आपको दिखेगा कि हाँ ऐसे लिखो, देखो प्रोविजन लिखो, फैक्ट्स लिखो, एनालिसिस लिखो, केस लॉ है तो वो भी लिखो, कंक्लूजन लिखो। तो आइडियली हम इस तरीके से लिखते हैं, बट ये केस लॉ तो आप भूल ही जाओ, क्योंकि अगर हम केस लॉ की बात करें तो केस लॉ हमें सिर्फ तब लिखना होता है जब हमसे पूछा गया है या स्पेसिफिकली कोई टॉपिक में हमारे पास केस लॉ है। तो अगर मैं इस सिलेबस में बात कर रही हूँ, you don't have much of case laws, ठीक है, एक आधी आपको मिलेगा तो वो इतना रेलेवेंस नहीं रखता है। ओके, चलो अब जो दूसरी चीज हमें सीखनी जरूरी है वो ये है स्टार्टिंग लाइंस, या आप इसको बोल सकते हो पिकअप लाइन।
पिकअप लाइंस आती हैं सबको। हाँ मैम, पिकअप लाइन कैसे नहीं आएगी हमको, नहीं आती? देखो सब बच्चे बोल रहे हैं नो नो मैम, हमें गलत ना समझ ले, इसलिए हम पिकअप लाइन के लिए तो पहले ही नो बोल देंगे। क्या करेंगे हम, कैसे स्टार्ट करेंगे? नो मैम हम सीए वाले। अरे यार पिकअप लाइन मतलब कैसे स्टार्ट करेंगे, कहाँ पहुँच गए शरीफ बच्चे? मुझे तो नहीं दिख रहे शरीफ बच्चे, सोच ही गलत है। As per the provisions of, according to the provisions of, in accordance with the relevant provision of Companies Act states that the given problem relates to section this of Companies Act. There can be ample of opening lines या पिकअप लाइंस, आप जो भी समझो हमारे आंसर के लिए। जैसे जैसे हम प्रोग्रेस करेंगे मैं वैसे वैसे आपको और लाइंस लिखवाती जाऊंगी, ठीक है। फिलहाल के लिए हमारी स्टार्टिंग के लिए इतनी काफ़ी है। अभी क्योंकि हम कोशिश करेंगे कि हम सेक्शन नंबर्स को रिटेन करें तो we will use this only, ठीक है। रेलेवेंट प्रोविजन ये हमारा क्या होता है, चीट होता है जो हम इन एग्जाम कर सकते हैं when we are unable to recall the section number, okay. तो फिलहाल in accordance with the provisions of या according to the provisions of या as per the provisions of section this of Companies Act, हम इससे ही शुरू करेंगे, which is very basic and very common. As we progress I will give you more lines, ठीक है। और कंक्लूड कैसे करेंगे? इन व्यू ऑफ अबव, ठीक है, या on the basis of above stated provisions, है ना। जो लिख रहे हैं वो लिख लें, बहुत अच्छी बात है। एग्जामिनर, अम, <clears throat> भी एक इंसान होता है, अभी वो समय नहीं आया है जब, अम, कंप्यूटर्स कॉपी चेक कर रहे हो, तो एग्जामिनर जो इंसान है ना, उसके माइंड के साथ हमको खेलना है। हो सकता है कि दो फ्रेंड्स एकदम सेम पेपर लिख के आए और एक को ज़्यादा नंबर मिले, एक को कम नंबर मिले। एक्सपेक्ट दिस।
ठीक है, तो जितनी भी चीजें हम कर सकते हैं हमें करना है, and this is one of them. Her answer हम नहीं से शुरू कर सकते as per the provisions of Companies Act, as per the provisions of Companies Act, as per the provisions of Companies Act. अब आप बोलोगे मैम इससे क्या फर्क पड़ता है, आप क्या बात कर रहे हो? फर्क पड़ता है। क्यों? क्योंकि वो जो 15, 20, 25, आधा घंटा जो स्पैन होता है, जो एग्जामिनर आपकी कॉपी के साथ स्पेंड करता है, वो आपको नहीं देख रहा है, वो आपको देख रहा है आपकी कॉपी के थ्रू, वो आपको जज कर रहा है आपकी कॉपी के थ्रू। जिस भी तरीके से आपने प्रेजेंट किया है, जिस भी तरीके से आप लिखते हो, अगर आपकी लैंग्वेज कहीं अच्छी है ना तो उसको समझ में आएगा नहीं यार ये बच्चा तो तेज है। अगर आपने पहला आंसर बहुत जबरदस्त लिखा है, उसको लगेगा अरे यार बच्चे से गलती हो गई होगी, दूसरे वाले में कुछ शायद सिली मिस्टेक हो गई, कुछ शायद गलती हो गई, मतलब वो आपको जज कर रहा है हर पॉइंट पे। तो हमको उसको अच्छे रीजंस देने हैं, राइट? मोनोटनी नहीं स्टैब्लिश करनी है। I hope this is clear, समझ में आई बात? चलो अब मैं दिखाती हूँ क्वेश्चन और उसके बाद लिखेंगे हम उसका आंसर। लिख लिया था ना सबने, मैंने इरेज कर दिया पूरा। Okay, so let me show you the question, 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 question. ये रहा हमारा question. I hope everyone can see this. बस स्क्रीन पे देखना है और आंसर करना है, ठीक है? एमएनपी लिमिटेड, अरे मैम आप तो पब्लिक कंपनी, अभी तो आपने बोला कि प्राइवेट कंपनी, अभी हमने पब्लिक कंपनी तो पढ़ी भी नहीं है, हम उसका क्वेश्चन कर रहे हैं, तो बस सुनो। MNP limited is a registered public company, इतना तो मैंने बताया था ना। MNP limited, MNP private limited, MNP INC, ये कौन कौन सी कंपनीज हैं? पहली वाली प्राइवेट कंपनी, पब्लिक कंपनी, दूसरी वाली प्राइवेट कंपनी, तीसरी वाली, तीसरी वाली, इतना सुना होगा आपने। हमारे इंडिया में अगर हम लिमिटेड और प्राइवेट लिमिटेड लगाते हैं तो बाहर भी तो कोई सफिक्स हो सकता है कि नहीं हो सकता है? तो ये इंडियन कंपनी नहीं है, ठीक है। So for us it's just another body corporate unless we establish anything. क्योंकि बॉडी कॉर्पोरेट क्यों हम बोल सकते हैं? क्योंकि बॉडी कॉर्पोरेट वाले फीचर्स हैं उसमें, है ना, पर वो कंपनीज एक्ट में रजिस्टर्ड नहीं है, तो हमारे लिए वो कंपनी नहीं है, ठीक है, फिलहाल। Okay everyone, so MNP limited क्या है? एक पब्लिक कंपनी है जिसमें कुछ डायरेक्टर्स हैं, कुछ रिलेटिव्स हैं, उनके पास अट्ठारह, वो अट्ठारह हो गए total. So this is what, this is number of members एम्प्लॉयज हैं 26, एक्स एम्प्लॉयज हैं 15 और मेंबर्स होल्डिंग शेयर्स जॉइंटली हैं 14, अदर मेंबर्स हैं 137। इसका टोटल मार्क के मेरे को बताना ना कितना आएगा, कोई इसका टोटल मार के बताओ ना, सारा जोड़ देंगे तो कितना आएगा? आंसर मत बताना प्लीज, बस ऐसे ही जोड़ के बताना। अरे कोई तो बोल रहा है 210 को, ये यार क्या सीधा क्वेश्चन पूछा है मैंने, इसका टोटल मार के बताओ ना। हाँ 210, आई थिंक यही होगा। मैंने बोला था आंसर मत बताना, आप लोग क्या एक कदम आगे चलने की कोशिश करते हो। अभी क्वेश्चन मैंने दिखाया नहीं, आंसर आप लोगों ने मेरे को पहले बता दिया, ठीक है। तो 210 है, 210 नहीं हो सकते, है ना, एक प्राइवेट कंपनी में 210 मेंबर्स नहीं हो सकते। आगे बढ़ते हैं। The board of directors of MNP Limited proposes to convert the company into a private limited company. वो बोल रहे हैं कि यार ये पब्लिक कंपनी को तो हमें प्राइवेट कंपनी बनाने का मन है उनका। आपसे पूछा जा रहा है कि क्या इसको हम प्राइवेट कंपनी बना सकते हैं, पहला सवाल। दूसरा, क्या existing number of members need to be reduced, तब बन सकती है प्रपोज्ड प्राइवेट कंपनी। ठीक है, तो दो सवाल हमसे पूछे गए हैं, अब इनका हमको आंसर देना है। अब आंसर देखो, मन ही मन तो सबको पता है, है ना। अरे मैम एम्प्लॉयज को काउंट नहीं करते, एक्स एम्प्लॉयज को काउंट नहीं करते, जॉइंट होल्डर्स को वन काउंट करते हैं, सारा टोटल वोटल मारेंगे तो कुछ आ जाएगा, 200 के अंदर आ जाएगा, तो प्राइवेट कंपनी में कोई दिक्कत नहीं है। सवाल ये उठता है कि नंबर कैसे मिलेंगे, है ना, लिखना पड़ेगा कि नहीं लिखना पड़ेगा? अच्छा, सब लिखेंगे मेरे साथ, क्योंकि ये पहला आंसर हम लिख रहे हैं, तो I am going to make you write, मतलब मैं लिखवाऊंगी। इसके बाद जब भी हम कभी लिखेंगे तो आप भी लिखेंगे, ठीक है, अपने से मतलब। तो हमने शुरू किया है in accordance with section 2 clause 68 of Companies Act 2013, private company means company with minimum paid up, avoid abbreviations straight away, अभी से अवॉइड करो, as prescribed and which by its articles आप कुछ भी जो भी आपको कंफर्टेबल लगता है आप लिखिए, बट जब भी हम पॉइंट्स में अपना आंसर लिखने की कोशिश करते हैं, बच्चे एक गलती जो करते हैं वो ये करते हैं, वन लिख दिया, टू लिख दिया। अरे क्वेश्चन में पूछा है वन और टू कुछ, तो आप जब वन और टू का आंसर देंगे तब आप ये रोमन वन रोमन टू यूज करना, ऐसे ही मत करना, because it creates confusion. Examiner को लगेगा अच्छा वन का आंसर ये है, नहीं ये वन का आंसर नहीं है। हमारी ये ऐसी केस स्टडी बेस्ड क्वेश्चन है जिसमें दो क्वेश्चंस पूछे गए हैं which has a common provision. So first we will state the provision, then हम दोनों का कंक्लूजन करेंगे, पार्ट वन और पार्ट टू का। ठीक है, चलो अब क्या होता है प्राइवेट कंपनी में आर्टिकल्स में क्या तीन चीज होती है? रिस्ट्रिक्शन होता है, ठीक है, तो पहला लिखते हैं हम रिस्ट्रिक्ट्स। रिस्ट्रिक्ट्स व्हाट? रिस्ट्रिक्ट्स व्हाट? मेरे को दिख नहीं रहा है कि सब बोल रहे हैं, कोई कोई बोल रहा है, very good on that and I would really like to appreciate Aditya. Aditya का मेरे को कॉन्स्टेंटली दिख रहा है और जवाब मिल रहा है। रिस्ट्रिक्ट्स ट्रांसफरेबिलिटी ऑफ शेयर्स, ठीक है, वेरी गुड। उसके बाद प्रोहिबिट्स। प्रोहिबिट्स क्या करते हैं? Prohibits what? Invitation to public to subscribe to its securities, good. और तीसरा limits. Limits what? Limits number of members to कितना? 200, ठीक है। अब however, we are still writing the provision, however for calculation of limit of 200 persons holding shares jointly shall be counted as one. ठीक है, जिसकी राइटिंग बहुत ज्यादा खराब है वो ऐसे धीरे से इसको अंडरलाइन कर देगा। ठीक है, आदत डाल लेंगे हम अभी से, क्योंकि ये पॉइंट्स हमने क्लियरली आइडेंटिफाई किए। अब ये चीज हम चाहते हैं कि एग्जामिनर मिस ना करे। ठीक है, फिर अगली लाइन में हम लिखेंगे persons in employment and persons who were formerly in employment, कैसे भी आप थोड़ा सा लिख सकते हो, but don't write ex employees, formerly in employment who continue to hold the shares, who continue to hold the shares in company after cessation of employment या after their employment ceased to exist, of employment shall also not be counted. देखो मैं बहुत सिंपल लैंग्वेज में लिखवा रही हूँ, एग्जाम में भी अंडरलाइन करना है, ये हम एग्जाम के लिए ही काम कर रहे हैं, तभी मैं आपको बता रही हूँ। No change of pens, no use of anything else. जो आपने लिखा खट से अंडरलाइन कर दिया, because this is something that you want examiner कि वो नोट करें, ठीक है। So total number of members are calculated as under. कैसे हम कैलकुलेट करेंगे? डायरेक्टर्स, क्या हम डायरेक्टर्स एंड रिलेटिव्स को काउंट करेंगे? क्या वो मेंबर्स हैं हमारे? आ, बिल्कुल हैं, उसमें क्यों कंफ्यूजन आया? बिल्कुल हैं। क्या डायरेक्टर शेयर होल्डर नहीं हो सकता? आज मैंने और आपने मिलके एक कंपनी बनाई और हमको मन कर रहा है, अभी मैं अब चलो बताती हूँ, उसके बारे में भी बताती हूँ, फिलहाल ये लिखते हैं। तो ये कितने थे? 18। जॉइंट होल्डर्स को हम कितना काउंट करेंगे? एक। तो कितने हुए? एक बार मैं फिर से आपको क्वेश्चन दिखाती हूँ। ये 18 हुए, इसको काउंट नहीं करेंगे, इसको काउंट नहीं करेंगे, ये सात इंटू, अ, टू फोर्टीन लिखा है, इसको हम 7 ही काउंट करेंगे और बाकी 137। तो 18, 7 और 137, 18, 7 और अदर्स 137। ये टोटल कितना आया? टोटल काउंट करो यार। ओके, थैंक यू खुशी। Total is 162, total is 162। वो 16 प्लस 2 कहाँ से आ गया? वो बीच में लग रहा है गलती से लिखा गया। ठीक है, लिख लिया इतना, आगे बढ़ूं? लिखना है, चलो लिखो लिखो लिखो, जल्दी लिखो।
Done. Abhinav, um, I'll discuss this after the class, okay? ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। अब हमने पूरा का पूरा प्रोविजन स्टेट कर दिया। Now is the time to conclude. 1 और 2 दोनों को हमें सिर्फ और सिर्फ कंक्लूड करना है, राइट? कैसे हम कंक्लूड करेंगे? पहला सवाल हमसे क्या पूछा गया था कि क्या इसको हम प्राइवेट कंपनी कन्वर्ट कर सकते हैं? The answer is yes, it may be converted, it may be converted into private company if the total number of members are limited to 200 and other conditions are complied with, जो हमने अभी पढ़ी नहीं है। दूसरा, दूसरा हमसे क्या पूछा गया था? Whether existing number of members need to be reduced. The answer is no. There is no need for reduction in number of members of proposed private company since it is 162, which does not exceed maximum limit of 200. लिखो फटाफट से।
समझ में आ गया सबको? क्लियर है? चलो बहुत बढ़िया। अब हम आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले हमने शुरू किया था on the basis of members, है ना, company, public company, private company, OPC. Public company जिसमें हमें मिनिमम सेवन मेंबर्स चाहिए होते हैं, प्राइवेट कंपनी जिसमें मिनिमम टू और ओपीसी में एक ही चाहिए होता है, मिनिमम भी और मैक्सिमम भी। जो अभी अभी हमने क्वेश्चन किया है, ये क्वेश्चन छह नंबर का आ चुका है आपके एग्जाम में, ठीक है। इजी लगा? इजी लगा कि नहीं लगा? कुछ डिफिकल्टी लगी? बस अच्छे से लिखना है और आराम से आप छः में पाँच नंबर तो बड़े आराम से ले सकते हो ऐसे टाइप के क्वेश्चन में, बिकॉज इसमें बहुत ज़्यादा, अ, कंटेंट इन्वॉल्व ही नहीं है, जितना है सब लिख दिया है हमने, है ना, तो स्कोप नहीं है कि कुछ नंबर कटेंगे इसमें। चलो अब प्राइवेट कंपनी हमने ऑलरेडी डिस्कस कर ली, अब हमको डिस्कस करना है obviously we have one person company, we also have public company. But इससे पहले कि मैं आगे जाऊं, कुछ चीजें हैं जो मुझे और आपको बतानी है। ये रेस कर सकते हो ना, सबने लिख दिया था ना। आपको क्या लगता है कंपनी किसकी होती है? कंपनी का मालिक कौन होता है? Who owns the company? Hmm, is it the directors, is it the shareholders, is it the promoters? Shareholders, shareholders, shareholders. एक यूनानिमस आंसर आ रहा है, फाउंडर, प्रमोटर्स कुछ ऐसे भी बोल रहे हैं। अच्छा आप बताओ, आपको कौन ओन करता है? आपको कौन ओन करता है? कुछ लोग लिख रहे हैं पेरेंट्स ओन करते हैं, mummy papa, father. You owe to them, nobody owns you, right? Just in the same manner, company owes to its shareholders. The shareholders don't own the company. इस हिसाब से क्या है, रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड के शेयर्स मेरे पास हैं, तो मैं क्या कंपनी के मालिक हूँ? ऐसे हम इन जनरल लैंग्वेज बोल देते हैं, नहीं मैम आप तो नहीं हो पर कोई और शेयर होल्डर है, है ना। अगर हम, अ, म, एग्जैक्टली मैं बोलूँ तो प्रमोटर्स आप बोलो या डायरेक्टर्स बोलो या शेयर होल्डर्स बोलो, हर एक पर्सन धीरे धीरे जब आप पढ़ते जाओगे ना तो आपको समझ में आएगा कि यार इनके बहुत डिफरेंट रोल्स हैं। डायरेक्टर्स की भी हो सकता है कोई से ना हो कंपनी में, ठीक है, तो ऐसा नहीं है कि वो कंपनी को ओन करते हैं, कोई भी कंपनी का ओनर नहीं होता है। Company is a separate legal entity, nobody owns the company. हम ये जरूर बोल सकते हैं कि इसके जो प्रॉफिट्स हैं इसके इन्वेस्टर्स के पास जाते हैं, या ultimately who owns the money involve in the company is the shareholders, right, but nobody owns the company. Fine.
तो भाई कंपनी है मैम, पहली बात कंपनी का कोई ओनर नहीं है, माई बाप नहीं है कोई भी। दूसरी बात आपने बोली कि कंपनी एक आर्टिफिशियल पर्सन है, तो भाई कंपनी में जो भी चलाते हैं, जो भी डिसीजंस लेते हैं, डिसीजंस लेते हैं या डिसीजन मेकिंग होती है, कौन लेता है? कंपनी के डिसीजंस कौन लेता है? बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स, डायरेक्टर्स लेते हैं पक्का? हाँ, और शेयर होल्डर्स भी लेते हैं, कुछ बच्चे बोल रहे हैं, ठीक है, तो दोनों की लिखते हैं। डिसीजन मेकिंग हमारे पास होते हैं, ये लिखना है सबको, बैठ मत जाओ हाथ पे हाथ रख के लिखो, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स। और हमारे पास जो भी नहीं लिख रहा है ना, वो सोचे कि वो क्या कर रहा है लाइफ में और उसको सच में ये करना है कि नहीं करना है। हमारे पास होते हैं बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स और हमारे पास होते हैं, um, शेयर होल्डर्स, ठीक है। So some decisions are taken by them. They are the ones who invest or who give guarantee. And they are the ones who are elected by shareholders. हमने स्टार्टिंग में डिस्कस किया था ना कि अगर हम पूरे के पूरे इंडिया की बात करें तो इंडिया में क्या होता है भाई, इंडिया को हम ही चलाएंगे ना, हमारा देश है, हम चलाते हैं, बट क्या हम अपने डिसीजंस खुद लेते हैं? The answer is no. हम इलेक्ट करते हैं अपने रिप्रेजेंटेटिव्स को और वो हमारे बिहाफ पे डिसीजन ले रहे हैं। वैसे ही एक कंपनी है जिसमें पैसा हमने लगाया है पर उसको हम नहीं चलाते हैं, उसको कौन चलाता है? कुछ ऐसे लोग जिनको हम इलेक्ट करते हैं, उनको हम क्या कहते हैं? डायरेक्टर्स कहते हैं। तो क्या ऐसा नहीं हो सकता कि मैंने और नयन ने एक कंपनी खोली और हम चाहते हैं कि हम खुद ही इस कंपनी को चलाएं? कर सकते हैं क्या ऐसा? हाँ मैम, बिल्कुल कर सकते हैं। तो हम अपने आप को ही इलेक्ट कर लेते हैं एज डायरेक्टर। ऐसी सिचुएशन में हम शेयर होल्डर भी होते हैं और हम डायरेक्टर भी होते हैं, जैसे मिस्टर अंबानी है, है ना, मुकेश अंबानी जी, उनके पास क्या है, उस कंपनी के शेयर्स भी हैं और वो उस कंपनी के डायरेक्टर भी हैं। इनफैक्ट मैनेजिंग, अब छोड़ो मैनेजिंग डायरेक्टर वगैरह वो पोजीशन पे हम नहीं जाते क्योंकि दैट आर चेंजिंग, है ना, बट वो है कि नहीं है, डायरेक्टर भी है और शेयर होल्डर भी है। तो ऐसा हो सकता है कि नहीं हो सकता है? बिल्कुल हो सकता है मैम, कोई दिक्कत नहीं है। अच्छा ठीक है, मैंने कंपनी में पैसा लगाया, मैं क्या हूं? इंडिविजुअल हूं, एच यू एफ हूं, क्या हूं?
हाँ, इतना इतना सोचना पड़ रहा है, मैं क्या हूँ? हम इंडिविजुअल हूँ ऑब्वियसली। मतलब क्या एक इंडिविजुअल कंपनी में पैसा लगा सकता है, शेयर्स खरीद सकता है? क्या एक कंपनी दूसरी कंपनी में पैसा लगा सकती है? हाँ हाँ या ना? हाँ मैम बिल्कुल। तो मतलब क्या शेयर होल्डर एक कंपनी भी हो सकती है? कंपनी या फिर मैं बोलूं बॉडी कॉर्पोरेट भी हो सकती है? The answer is yes ma'am, why not. बहुत मतलब है जितनी भी चीजें मैं बता रही हूँ, सब चीज कनेक्ट होती जाएंगी एक एक प्रोविजन से। अच्छा, क्या एक फर्म, फर्म मतलब पार्टनरशिप फर्म, क्या ये कंपनी का शेयर होल्डर हो सकता है? सोचो, एक ऐसी चीज जो भाई तुरंत डिसॉल्व हो जाती है, जिसका कोई अस्तित्व नहीं है, इंडिविजुअल मतलब पूरा as a collective firm, firm is not a legal person in the eyes of law. ठीक है, वो ऐसे बनता है बिगड़ता है, बनता है बिगड़ता है, ये हो गया वो हो गया, तो उसको एज सच लीगल स्टेटस नहीं मिला है। Firm can not be a member of the company. Firm के पार्टनर्स हो सकते हैं, फर्म नहीं हो सकता है। तो यहाँ पे लिखो क्रॉस, यहाँ पे टिक, यहाँ पे टिक। हाँ, टैक्स पेमेंट के लिए तो गवर्नमेंट हर किसी को आइडेंटिफाई कर देगी एज अ सेपरेट पर्सन कि भाई टैक्स दो, फर्म बनाया है उसमें प्रॉफिट कर रहे हो टैक्स दो, है ना। तो वो taxation purpose is different, right. चल अभी एक और सवाल पूछती हूँ, देखती हूँ कि कोई इंटेलिजेंट बच्चा है यहाँ पे कि नहीं है। ठीक है, सोचो, दिमाग लगाना। सुने ये चार टर्म्स, क्योंकि कंपनीज एक्ट थोड़ा बहुत तो पता है ना, तो ये चार टर्म्स सुने जरूर होंगे। सब्सक्राइबर, शेयर होल्डर, मेंबर, कंट्रीब्यूटरी। हमें लगता है कि ये सारा का सारा क्या है, सेम है, लगता है ना। जो सब्सक्राइबर है, शेयर होल्डर है, मेंबर है, मैम सब सेम है। तो कुछ बच्चे बोल रहे हैं हाँ, कुछ बच्चे बोल रहे हैं ना। ठीक है, I will simplify it for you. आप लोगों को अब मैं एक ऐसा तरीका बताऊंगी कि आपको समझ में आ जाएगा कि मैम कौन क्या है, और मुझे कुछ भी समझाने की जरूरत नहीं पड़ेगी।
इस डेट पे कंपनी इनकॉर्पोरेटेड, ठीक, इस डेट पे शेयर्स इशूड बाय कंपनी, ठीक है, इस डेट पे वाइंडिंग अप, ठीक, कंपनी इनकॉर्पोरेट अभी नहीं हुई है, यहाँ पे कंपनी इनकॉर्पोरेट हो गई है पर शेयर्स इशू नहीं हुए हैं, यहाँ पे शेयर्स इशू हो गए हैं और कंपनी चल रही है, और यहाँ पे कंपनी के बंद होने की बात हो चुकी है। समझ में आई बात? चार फेज हैं और इन चार फेज में चार डिफरेंट टर्म्स से हम बुलाते हैं इनको। कंपनी अभी बनी ही नहीं है, या शादी से पहले आप किसी को बीवी बना सकते हो। अब बोलने को प्यार प्यार में हम बोल देंगे no no you are not my girlfriend, you are my wife, ऐसे बोल दे तो बोल दे, बट सच में थोड़ी ना हो गई, तो कुछ तो उसको नाम देना पड़ेगा ना। शादी नहीं हुई है यार अभी, शादी हो जाएगी तो नाम बदल जाएगा, एक दिन में नाम बदल जाता है। कंपनी इनकॉर्पोरेट हुई, एक दिन में किसी का नाम बदल गया। तो वो जो तैयार हुआ है आपकी कंपनी का मेंबर बनने के लिए, है ना, जैसे हम दो चार लोग तैयार हुए ना कि हम कंपनी बनाएंगे, हमने साइन किया एक डॉक्यूमेंट पे कि हाँ हम कंपनी बना रहे हैं, अभी हमने कंपनी बनाई नहीं है, तो हम कंपनी जब बनाई नहीं तो उसको मेंबर कैसे बोलेंगे, है ना। तो अभी क्या बोलेंगे उसको? चार ऑप्शन लिखा है मैंने। पहला वाला सब्सक्राइबर, सिंपल है। चलो, तो यहां पे क्या हुआ, वो सब्सक्राइबर हुआ। अब कंपनी बन गई है ना, कंपनी इनकॉर्पोरेट हो गई है, तो वो उसका जो रजिस्टर ऑफ मेंबर्स होता है उसमें नाम चढ़ गया है, पर अभी कंपनी ने उसको शेयर्स नहीं दिए हैं। उसने बस वादा किया था कि मैं कंपनी को पचास हजार रुपए दूंगा और उसके बदले तुम मुझे पचास शेयर दे देना, समथिंग लाइक that, ठीक है। तो कंपनी पहले बनती है, फिर कंपनी क्या करती है, पैसे लेती है उससे जिसने वादा किया था कि इतना पैसा देंगे, फिर उसको लिख के देती है रिसीट, शेयर सर्टिफिकेट कि हाँ तुमने इतने शेयर्स कंपनी ने तुमको इशू किए, उसके बदले इतना पैसा लिया है, एटसेट्रा एटसेट्रा। धीरे धीरे प्रोसेस समझ में आएगा आपको, है ना। अभी मैं लेमैन लैंग्वेज में थोड़ा सा बता रही हूँ। तो अभी यहाँ पे वो क्या है, सोचो, सब्सक्राइबर, शेयर होल्डर, मेंबर या कंट्रीब्यूटरी। तीसरा, ही इज अ मेंबर। उसके बाद उसको शेयर्स इशू हो गए, उसका नाम अभी भी रजिस्टर ऑफ मेंबर्स में है, he still called as a member, but यहाँ पे वो क्या हो गया, he is also a share holder because he hold the shares, right, he holds the shares now, है ना। और यहां पे वो क्या बन जाता है, कंट्रीब्यूटरी।
क्योंकि कंपनी बंद होने वाली है। अब भाई आओ और कंट्रीब्यूट करो अगर कंपनी में पैसा कम पड़ रहा है तो। अभी ये पॉइंट आपको और अच्छे से समझ में आएगा जब हम लिमिटेड लायबिलिटी समझेंगे तब, ठीक है। फिलहाल ये चार टर्म्स क्लियर हो गए है या ना सबको? चलो okay, now we come to इसी चार्ट के आगे ना, क्योंकि मेरे पास जगह नहीं बची थी और मैं थोड़ा सा आगे जाना नहीं चाह रही हूँ इसलिए मैं आगे नहीं बढ़ रही हूँ, पर इसी चार्ट में आप कंटिन्यू करके लिख लेना। यहाँ पे हमने लिखा था ना बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स और यहाँ पे लिखा था शेयर होल्डर, तो इसी के नीचे जो भी कंटेंट लिखा है उसी के नीचे एरो लगा के आप ये चीज लिख लेना। छोटी सी चीज और लिखा रही हूँ, they meet at board meeting, और उसके बाद ये लोग डिसीजन लेते हैं by majority. And how do they take decision? By passing board resolution. बस लिख के रखो, जिसको समझ आ गया बहुत अच्छी बात है, जिसको नहीं समझ में आया वो बस लिख के रखे। शेयर होल्डर्स मीट, उसको हम बोलते हैं जनरल मीटिंग। जैसे सबका नाम होता है ना यार, पेरेंट्स और टीचर्स मिलते हैं तो उसको हम लोग बोलते हैं पेरेंट्स टीचर्स मीटिंग, तो वैसे ही बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स जब आपस में मिलते हैं तो उसको हम बोलते हैं बोर्ड मीटिंग, शेयर होल्डर्स मिलते हैं तो उसको हम बोलते हैं जनरल मीटिंग, ठीक। और जब ये मिलते हैं तो दो तरीके के डिसीजन होते हैं, डिसीजन बाय सिंपल मेजॉरिटी जिसको हम बोलते हैं ऑर्डिनरी रेजोल्यूशन, ऑर्डिनरी रेजोल्यूशन, और decision with at least 3/4 votes, इसको हम बोलते हैं स्पेशल रेजोल्यूशन, स्पेशल रेजोल्यूशन। ये एस आर, ये ओ आर, ये बी आर। हो गया।
चलो, वन पर्सन कंपनी क्या पढ़ने जा रहे हैं अब हम? One person company. One person company का जो कंसेप्ट है ना वो थोड़ा थोड़ा मुझे साउथ इंडियन मूवीज की तरह लगता है। साउथ इंडियन मूवीज में क्या होता है, केजीएफ किसने देखी है? सबने देखी है। ऐसे सवाल पूछा करो मैम। अब केजीएफ में क्या था, एक बंदा है यार और पूरी मारधाड़ मचा रहा है, one man army. So is the concept of one person company. There is just one person who can actually run the entire company. और गवर्नमेंट को इस पावर का एक्चुअल में रियलाइजेशन हुआ और उन्होंने ये कंसेप्ट निकाला। पहले भी हमारे पास एक कंसेप्ट हुआ करता था जिसका नाम था वन मैन कंपनी। क्या नाम था? One man company. अब गवर्नमेंट के अंदर का जो फेमिनिज्म होता है ना वो जागा, यार कैसा नाम हमने रखा है, वन मैन कंपनी। और रॉकी भाई थोड़ा शान से हौले हौले, यहाँ पे हमारे पास रॉकी भाई नहीं है, यहाँ पे हमारे पास है सिमरन। इसका नाम क्या है? सिमरन। वन मैन कंपनी अच्छा लग रहा है कि वन पर्सन कंपनी अच्छा लग रहा है, बताओ? मैन ही अच्छा लगेगा। Men will be men. One person company, ठीक है। तो गवर्नमेंट ने पहले ये कंसेप्ट बहुत पहले ये निकाला था, उनको लगा कि यार ये ठीक नहीं है और बदलते समय के हिसाब से तो बिल्कुल भी ठीक नहीं है। वन मैन क्या होता है, तो उन्होंने क्या किया, एक वन पर्सन कंपनी का कंसेप्ट निकाला। मेरा ऑडियो वीडियो सब ठीक है ना, कोई दिक्कत तो नहीं है? क्योंकि यहाँ पे बहुत ज़्यादा फ्लक्चुएशन हो रहा है। अच्छा चलो क्लियर है, बहुत अच्छी बात है। So now one person company, अगर हमारे अंदर ये काबिलियत है कि हम एक बंदे होके या एक बंदी होके भी कंपनी चला सकते हैं, तो गवर्नमेंट ने कहा हम आपको ऑप्शन देंगे, हम आपको मौका देंगे, इनफैक्ट हम आपको प्रमोट करेंगे, हम आपको बहुत सारे फायदे देंगे। हम ये छोटे-छोटे एंटरप्रेन्योर्स को बूस्ट करना चाहते हैं। भाई आप अकेले हो, आप दुकान चला रहे हो, आपने प्रोप्राइटरशिप खोली है, उसके बहुत सारे नुकसान है, हम चाहते हैं कि आप इसको बदल के कंपनी बनाइए। अब आपके पास दूसरे लोग हैं नहीं जुड़ने के लिए, कोई आपसे जुड़ना ही नहीं चाहता है, तो आप प्राइवेट कंपनी कैसे बनाओगे? तो आप अकेले कंपनी बना लो, कोई दिक्कत नहीं है। वन पर्सन कंपनी के बारे में हम आगे डिटेल में पढ़ेंगे जब हम इसको इनकॉर्पोरेशन के बारे में पढ़ेंगे, बट फिलहाल के लिए छोटी-छोटी बातें समझते हैं। वन पर्सन, पर्सन का मतलब क्या होता है? मैन तो हटा दिया, पर्सन का मतलब क्या होता है? मैम पर्सन का मतलब क्या हो जाएगा? पर्सन का मतलब आदमी होता है। ये भगवान, लॉ पढ़े बेटा, इंसान, वाह हो।
देखो आइडियली अगर हम समझें तो person could be what? Person could be an individual, it could be HUF, it could be company, कोई भी हो सकता है कि नहीं हो सकता है। पर्सन तो हम यही पढ़ते हैं ना, जब भी कहीं पे भी पर्सन की डेफिनेशन पढ़ते हो तो पढ़ते हो ना कि पर्सन में सब आता है, इंडिविजुअल आता है सिर्फ, ऐसा कहाँ लिखा है? Association of persons, body of individuals, HUF, cooperative, सब पढ़ लेते हैं हम कि पर्सन की डेफिनेशन में आता है। तो यहाँ पे उन्होंने पर्सन तो लिखा है, पर पर्सन का मतलब क्या होगा? इंडिविजुअल, और you can say natural person. अभी हमने थोड़ी देर पहले मैंने जब आपको मेंबर का कंसेप्ट बताया तो मैंने कहा एक कंपनी है एबीसी लिमिटेड, वो मेंबर बनना चाहती है पीक्यूआर लिमिटेड की। कहीं पे भी कोई भी कंफ्यूजन हो तो पूछना, ठीक है? बन सकती है कि नहीं बन सकती है, हाँ या ना? हाँ या ना? जल्दी से फटाफट। हाँ बन सकती है। अब ये एबीसी लिमिटेड ने कहा यार मेरे को भी बनानी है एक ओपीसी, तो क्या ये बन सकती है? नो, नहीं बन सकती। ये इंडिया में अलाउड नहीं है। बाहर हैं ऐसे लॉज जो एक कंपनी को एक ओपीसी बनाने की परमिशन देते हैं, बट गवर्नमेंट का विजन समझो ना। गवर्नमेंट क्या बोलते हैं, हम छोटे छोटे एंटरप्रेन्योर्स को प्रमोट करना चाहते हैं, बूस्ट करना चाहते हैं, भाई हम ओपीसी को बहुत सारे बेनिफिट्स और एग्जेम्पशंस देना चाहते हैं, तो हम एक कंपनी को क्यों देंगे? तो ओपीसी कौन बना सकता है? ओनली अ, कौन बना सकता है? Natural person. Repeat after me everyone, only a natural person can form OPC. Charts हैं सबके पास? One person company, minimum number of member एक, मैक्सिमम नंबर ऑफ मेंबर एक। तो एक बंदा क्या करता है? कंपनी बनाता है। वो कौन होना चाहिए? नेचुरल पर्सन होना चाहिए, पहली रिक्वायरमेंट है। इंडिया का सिटीजन होना चाहिए, ये दूसरी रिक्वायरमेंट है, एंड दैट्स इट। आप इंडिया के बाहर रहते हो रहो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है? समझ में आई बात? हो सकता है आपने कभी पहले पढ़ा हो कि रेसिडेंट होना भी जरूरी होता है, है ना? अब ऐसा नहीं है, ठीक है? तो अगर किसी ने ऐसा पढ़ा है कि रेसिडेंट होना भी जरूरी है तो अब उसको भूल जाओ, because this is the latest thing that you have to read. Resident होना जरूरी नहीं है, ठीक है? दो चीज क्या जरूरी है? Natural person and Indian citizen, whether resident और नॉट, ठीक है? तो वो बना सकते हैं ओपीसी। मैम एक बात बताओ, ओपीसी तो बना ली, गवर्नमेंट ने कहा जा सिमरन जा, जी ले अपनी जिंदगी, सिमरन भी निकल ली, सिमरन ने एक वन पर्सन कंपनी भी बना ली। थोड़े दिन बाद क्या हो गया, थोड़े दिन बाद क्या हो गया, सिमरन की जो मेंटल हालत थी वो बिगड़ गई, मेंटली वो क्या हो गई, डिस्टर्ब हो गई, या कह लें हम अनसाउंड माइंड की हो गई। इसकी वजह से उसके सारे पैसे डूब गए, इंसॉल्वेंट हो गई। अब क्या वो कंपनी चला सकती है? प्रेशर आ गया, बहुत प्रेशर आ गया भाई, उसको लगा था कि वो हैंडल कर लेगी, नहीं कर पाई। तो क्या वो कंपनी चला सकती है? नहीं चलाएगी। तो कंपनी क्या कर दे, बंद कर दे, डूब गई कंपनी। तो क्या हुआ उस कंसेप्ट का जो हमने शुरू किया था, परपेचुअल सक्सेशन। इसीलिए तो उसने प्रोपराइटर से हटके कंपनी बनाई थी कि भाई परपेचुअल सक्सेशन मिलेगा। तो परपेचुअल सक्सेशन का क्या हुआ, क्या किया जाए, सॉल्यूशन निकालना पड़ता है। सॉल्यूशन आप लोगों ने मुझे बता ही दिया है चैट बॉक्स में, दैट इज नॉमिनी। वो क्या है, नॉमिनी। अच्छा एक बात बताओ, एक प्राइवेट कंपनी है, दो लोग हैं, दोनों पागल हो गए, तो उस कंपनी के परपेचुअल सक्सेशन का क्या होगा? वो केस भी तो हो सकता है कि नहीं हो सकता है? क्यों यहीं पे हम नॉमिनी की बात कर रहे हैं और हम एक प्राइवेट कंपनी में नॉमिनी की बात नहीं करते हैं? तो अगर प्राइवेट कंपनी में हम बोल रहे हैं कि शेयर्स ट्रांसमिट हो जाएंगे लीगल हेयर को, तो क्या यहाँ पे इसका कोई आगे पीछे इंसान ही नहीं होगा, लीगल हेयर कोई नहीं होगा? देखो यहाँ पे रिस्क के चांसेस बहुत हाई रहते हैं, बिकॉज एक ही बंदा है ना यार, एक बंदे को तो बहुत जल्दी कुछ हो सकता है ना, अब दोनों को हो जाए कुछ, इसके चांसेस थोड़े कम होते हैं, है ना। इसलिए गवर्नमेंट ने ओपीसी में नॉमिनी के कंसेप्ट को मैंडेटरी किया है। उन्होंने कहा है कि आप अगर ओपीसी बनाना चाहते हो बेशक बनाओ, पर उसके पहले कोई एक ऐसा बंदा ढूंढ के लाके दो कि अगर आपको कुछ हो जाएगा तो उस सिचुएशन में वो जो है वो सोल मेंबर बन जाएगा उस पर्टिकुलर कंपनी का। ठीक है, तो ओपीसी में हमने क्या-क्या पॉइंट पढ़े? ओपीसी में हमने पढ़ा कौन बना सकता है OPC, only a natural person, Indian citizen, whether resident or not can form OPC. OPC में क्या मैंडेटरी है? एक नॉमिनी, प्री हैंड हमको नॉमिनी चाहिए जिसका नाम हम मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन में देते हैं। ठीक बात है, सबको इतनी बातें क्लियर हैं? वो बंदा कहीं और ओपीसी का मेंबर नहीं हो सकता, बिल्कुल सही बात है। इन चीजों पे हम और डिस्कशन करेंगे जब हम ओपीसी का इनकॉर्पोरेशन करेंगे। ठीक है, गवर्नमेंट ने कहा है यार एक ओपीसी बनाओ, एक साथ तुम चार चार ओपीसी नहीं बना सकते हो कि हमारे अंदर तो और रजनीकांत वाली काबिलियत है कि हम एक नहीं हम तो सौ ओपीसी बना सकते हैं। नहीं, एक ही बनाओ। ठीक है, तो एक बंदा क्या कर सकता है, एक ही ओपीसी बना सकता है। क्लियर? चलो अब आते हैं एक हैवी कंसेप्ट पे। एक हैवी कंसेप्ट, और तो मुझे आपको बताना था थोड़ा, अब आज के लिए ज्ञान ना बहुत ज्यादा हो गया है, इसलिए पब्लिक कंपनी हमें पढ़ना है, बट पब्लिक कंपनी में एक कंसेप्ट आता है जो आता है सब्सिडियरी का, और सब्सिडियरी हमको नहीं पता होगी तो हम पब्लिक कंपनी नहीं पढ़ पाएंगे। तो अभी तक हमने प्राइवेट कंपनी पढ़ा, हमने ओपीसी पढ़ा, पर हम पब्लिक कंपनी पढ़ने से पहले कहाँ जा रहे हैं? सब्सिडियरी कंपनी पढ़ने। ठीक है, ठीक है। Subsidiary section 2 clause 87, very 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 important. Bachchan family, subsidiary या होल्डिंग या इन सब कंसेप्ट में एक चीज आती है, जस्टिस फॉर जया मैम। अरे यार, Jaya Bachchan doesn't like camera, तो हमने उनको कैमरे से दूर रखा है। ठीक है, सब्सिडियरी या होल्डिंग, अरे यार रेखा, हे भगवान, no controversy in my class. Rekha ma'am के लिए भी जस्टिस चाहिए इन बच्चों को। सब्सिडियरी या होल्डिंग के कंसेप्ट में एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज आती है जो आती है कंट्रोल। और इंडियन फैमिली से ज्यादा हमको कंट्रोल कहीं नहीं दिखता है। We are controlled by our parents, will you agree? हाँ या ना? और जब आपके बच्चे होंगे तो आप चुन चुन के बदला लोगे, छोड़ दोगे, जा बेटा जा, जी ले अपनी जिंदगी, हमें बहुत कंट्रोल किया गया है। अभी ऐसा सोच रहे होगे, बाद में पूरा कंट्रोल करोगे, यहाँ नहीं जाना है, क्या कर रहे थे, किससे बात कर रही थी, तो वो कंट्रोल आ ही जाता है, है ना। तो कंट्रोल समझने के लिए ये इंडियन फैमिलीज क्या होती हैं, बेस्ट होती है। अब क्या लग रहा है कौन किसको कंट्रोल कर रहा होगा? अब इंटरनली कुछ भी हो, इधर से कंट्रोल होगा, होगा कि नहीं होगा? इधर से भी कंट्रोल होगा। और ऑल्दो शायद सबसे ज्यादा कंट्रोल इधर से हो, पर हम ऐसा मानेंगे नहीं, ठीक है। हम थोड़ा प्रैक्टिकल और अच्छी बातें करेंगे। हम मानेंगे कि हस्बैंड और वाइफ की जो रिलेशनशिप होती है वो कहीं ना कहीं इक्वल्स की तरह होती है, ठीक है। सज्जनता से हम पढ़ाई करने वाले हैं। सबसे पहली चीज जो समझना जरूरी है वो ये है कि होल्डिंग और सब्सिडियरी एक रिलेटिव कॉन्सेप्ट है। रिलेटिव का मतलब क्या है? अगर मैं बोलूं I am a mother, that means I have a child, yes और नो? और अगर मैं बोलूं कि मैं मदर हूं तो क्या मैं सबकी मां हूं? हाँ, हूँ क्या ऐसा? नहीं। It is a relative concept. I am a mother only to my child, not to anyone else. Likewise, a holding is a holding only to its subsidiary. A subsidiary is a subsidiary to its holding. एक रिलेटिव कॉन्सेप्ट है ये, एक स्टैंड अलोन कॉन्सेप्ट नहीं है। कौन हाँ बोल रहा है? ये एक स्टैंड अलोन कॉन्सेप्ट नहीं है। होल्डिंग सब्सिडियरी हो, एसोसिएट और इन, एसोसिएट कंपनीज हो, या फिर अभी उसका भी एक अलग टर्म होता है इन्वेस्टिंग, वो भी बताऊंगी धीरे धीरे करके। चलो फिलहाल हमने क्या कहा कि कंट्रोल बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। चलो इनको कुछ कुछ नाम देते हैं। नाम क्या क्या दे दें? अम, क्या दे दें? अमी लिमिटेड दे दूं? अमिताभ बहुत बड़ा हो जाएगा। और यहाँ पे हम नाम दे देते हैं अभी लिमिटेड, ठीक है। यहाँ पे नाम देते हैं ऐश लिमिटेड। और यहाँ क्या नाम दे? आरा। क्या नाम दे? बागबान। अरे यार ये लोग का तो अलग ही एजेंडा रहता है। आरा लिमिटेड, ठीक। तो चार कंपनीज हमारे पास हैं। यहाँ से यहाँ कंट्रोल भी है, शायद मनी भी फ्लो करता हो, या फिलहाल हम कंट्रोल के ही बारे में बात करते हैं। Control could be of two ways, controlling composition of board of directors और controlling voting power oblique share holding. ठीक है। Ami Limited holds 60% shares in Abhi Limited. Is it possible? Yes or no? Of course, ma'am, very well possible. OPC एक ऐसी कंपनी है जो कभी भी होल्डिंग नहीं बन सकती है। अगर आप लोगों को ये बात नहीं पता है तो प्लीज सबसे पहले यहाँ पे ये बात लिख लो, OPC can't be a holding company since it is prohibited to invest in body corporate. धीरे धीरे ओपीसी के बारे में सारी बातें पता चल जाएंगी, बट क्योंकि हम होल्डिंग का कंसेप्ट पढ़ रहे हैं तो ये आपके दिमाग में कहीं ना कहीं होना चाहिए। ओके, अमी लिमिटेड क्या कर रहा है? अभी लिमिटेड में 60% शेयर्स होल्ड कर रहा है। तो मैं क्या बोल सकती हूं कि Ami limited you are a holding company और अभी लिमिटेड आप क्या हो? एक सब्सिडियरी कंपनी हो।
बोल सकते हैं कि नहीं बोल सकते हैं? मैम कोई दिक्कत नहीं है। अब अभी लिमिटेड होल्ड्स से 70% शेयर्स इन आरा लिमिटेड, तो क्या मैं बोल सकती हूँ कि अभी लिमिटेड तुम सब्सिडियरी भी हो और तुम होल्डिंग भी हो? होल्डिंग हो आरा लिमिटेड के लिए और सब्सिडियरी हो अमी लिमिटेड के लिए। क्या मैं ऐसा बोल सकती हूँ? किसी को कोई दिक्कत तो नहीं हो रही है? और आरा लिमिटेड क्या ये एक सब्सिडियरी हो सकती है या नहीं हो सकती है? हम्म, ओपीसी एक सब्सिडियरी कैसे हो सकती है? एक बच्चे का चैट में थोड़ा सा मैसेज आया है, मुझे बताओ ओपीसी क्या एक सब्सिडियरी हो सकती है? मैंने जब लिखा कि OPC can't be a holding company, तो एक बच्चे ने बोला है कि but it can be a subsidiary. क्या एक सब्सिडियरी हो सकती है ओपीसी? भाई ओपीसी में एक ही मेंबर होगा और वो मेंबर नेचुरल पर्सन हो सकता है, तो वो सब्सिडियरी कैसे होगी? इसका मतलब आपका कहने का ये है कि ए एंड बी और लेट्स से शिवांगी एंड सना, हम दो लोगों ने एक कंपनी बनाई एबीसी प्राइवेट लिमिटेड। हम दो इसके शेयर होल्डर्स हैं। मेरे पास इस कंपनी के 60% शेयर्स हैं और सना के पास इस कंपनी के 40% शेयर्स हैं। Am I the holding of ABC private limited? बोलो। The answer is a big no. Why no? क्योंकि होल्डिंग भी एक कंपनी होती है और सब्सिडियरी भी एक कंपनी होती है। Holding company, subsidiary company. In fact holding अभी हम बॉडी कॉर्पोरेट वाला कंसेप्ट भी इसमें इंट्रोड्यूस करेंगे, बट फिलहाल समझो तो सब OPC can never be a subsidiary also, क्योंकि ओपीसी में सिर्फ एक ही बंदा इन्वेस्ट करेगा पैसे और वो नेचुरल पर्सन होगा। समझ रहे हो आप? तो ओपीसी में कोई कंपनी भी पैसे इन्वेस्ट नहीं कर सकती है, तो वो किसी की सब्सिडियरी भी नहीं होती और वो किसी की होल्डिंग नहीं हो सकती, क्योंकि वो खुद किसी बॉडी कॉर्पोरेट में इन्वेस्ट नहीं कर सकती है, उसको प्रोहिबिटेड है। तो ओपीसी ना तो होल्डिंग होती है ना तो सब्सिडियरी होती है। बात क्लियर है? समझ में आई सबको बात? चलो यहाँ पे एक कंसेप्ट मैं इंट्रोड्यूस जो करूंगी वो एसोसिएट का करूंगी, जो अगला कंसेप्ट हमारा रहेगा, ठीक है। फिलहाल हम होल्डिंग और सब्सिडियरी पढ़ रहे हैं। दो बातें आती हैं होल्डिंग और सब्सिडियरी की डेफिनेशन में, इनफैक्ट सब्सिडियरी की डेफिनेशन में। <clears throat> Control, I am taking you to the definition, आप लोग भी खोल लेना एक बार।
Subsidiary company in relation, because we are reading the types of companies, ठीक है, subsidiary company in relation to any other company, मतलब किसी और के रिलेटिव में, जैसे मैंने आपको बताया कि रिलेटिव कॉन्सेप्ट होगा, मींस अ कंपनी, एक कंपनी जिसमें कि दूसरी कंपनी या तो उसके composition of board of directors को कंट्रोल करेगी या फिर एक्सरसाइजेस और controls more than half, more than 50% of voting power. फिलहाल इतना ही पढ़ते हैं, ठीक है। पहला point, controls the composition of board of directors. Ma'am ये क्या होता है, ये तो हमको समझ में ही नहीं आता। Controls the composition of board of directors, किसी को समझ में आता है क्या? एक कंपनी दूसरी कंपनी के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के कॉम्पोजिशन को कंट्रोल करेगी, मतलब एक कंपनी दूसरी कंपनी को बताएगी कि तुम इस डायरेक्टर को अपॉइंट करो, इसको हटाओ, ये होना चाहिए, ये नहीं होना चाहिए, है ना। तो मैम रियल लाइफ में ऐसा कैसे होता है? आपसे एग्जाम में ये कभी नहीं पूछा जाएगा कि क्या यहाँ पे कंट्रोल ऑफ कॉम्पोजिशन है या नहीं है, बिकॉज ये सिचुएशन और सर्कमस्टांसेस बेस्ड हो सकता है, ठीक है। तो एग्जाम में हमेशा क्या होगा, दिया रहेगा, क्वेश्चन में लिखा रहेगा कि this company controls the composition of board of directors, ठीक है। या आपसे कभी नहीं पूछा जाएगा। अगर मैं प्रैक्टिकली बोलूं कि मैम ऐसा कैसे होता है, तो प्रैक्टिकली अगर आप समझो तो हो सकता है कि आर्टिकल्स या मेमोरेंडम में किसी को पावर दी हुई है कि भाई तुम्हारे हिसाब से बनेगी, या जो इस कंपनी का होगा वो इस कंपनी में बन जाएगा, कुछ भी चीजें हो सकती हैं, ठीक है। कोई एग्रीमेंट हो सकता है, कहीं से भी कैसे भी हो सकता है, ठीक है। हो सकता है ऑन पेपर नहीं हो बट एक्चुअल में कोई और कंट्रोल कर रहा हो, ठीक है। So it is situation to situation based, it is circumstantial and it will never be asked in examination. बस हमें क्या याद रखना है कि एक कंपनी अगर दूसरी कंपनी के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के कॉम्पोजिशन को कंट्रोल कर रही है तो वो पहली कंपनी होल्डिंग और वो दूसरी कंपनी जो खुद कंट्रोल हो रही है वो क्या होगी? जितना तेज बोल सकते हो बोलो, वो क्या होगी? सब्सिडियरी, ठीक है। अच्छा, बहुत अच्छी बात है। अब लिखो example one, example one, come on everyone write. A limited holds 60% shares in B Limited.
A limited is holding of B limited, B limited is subsidiary of A limited. किसी को कोई दिक्कत? बड़ा सिंपल एग्जांपल, ए लिमिटेड होल्डिंग हो गई, बी लिमिटेड सब्सिडियरी हो गई। ए लिमिटेड किसकी होल्डिंग? बी लिमिटेड की, और बी लिमिटेड किसकी सब्सिडियरी? ए लिमिटेड की। एकदम फोकस मेंटेन रखना, क्योंकि ए बी इतना सारा हो रहा है कि अगर यहाँ पे कंफ्यूजन हुआ और दिमाग घूमा तो फिर पूरा का पूरा ट्रैक छूट जाएगा क्लास का। ठीक, समझ में आ गई बात? चल दूसरा example, example 2, A limited controls composition of board of directors of B Limited. तो again A Limited is holding of B Limited और B Limited is subsidiary of A Limited. क्यों? क्योंकि हमने कहा कि एक कंपनी को होल्डिंग बनने के लिए कंट्रोल की जरूरत है। कंट्रोल कैसे मिलेगा? या तो आप दूसरी कंपनी के composition of board of directors को कंट्रोल करो, या फिर आप more than half voting power acquire करो उस दूसरी कंपनी में। इन दो तरीके से आप कंट्रोल एक्वायर कर सकते हो, और अगर आपके पास वो कंट्रोल है तो आप होल्डिंग हो और सामने वाली कंपनी क्या हो गई, सब्सिडियरी हो गई। दोनों में से कोई एक कंडीशन को ही पूरा करने की जरूरत है। इसमें हमने देखा कि कंडीशन नंबर 1 पूरी हो रही थी, इसमें हमने देखा कि कंडीशन नंबर 2 पूरी हो रही है। दोनों एग्जाम्पल एकदम क्लियर हैं, बहुत सिंपल था। अब बढ़ते हैं थोड़ी टेक्निकलिटी पे। अगर, अ, इसमें कोई भी कंफ्यूजन है ना तो यहाँ पे ये लिख भी लो, um, this will always be given in exam, be given in exam question. या हमसे कभी पूछा नहीं जाएगा कि आप जज करो या आप आइडेंटिफाई करो कि कंट्रोल है या नहीं है। वोटिंग पावर का कंट्रोल हम खुद चेक करेंगे, पर कॉम्पोजिशन के बारे में हमेशा हमको एग्जाम में दिया रहेगा। Example 3, A Limited holds 60% shares in B Limited. B Limited controls composition of board of directors of D Limited. थोड़ा सा मैंने ट्विस्ट किया है।
ठीक है, अब पहले सीधी सीधी बात लिखते हैं। सीधी सीधी बात क्या है? A limited is holding of what? Of B limited, हाँ या ना? And we can say B limited is subsidiary of A limited, है ना? मतलब ए और बी के बीच में होल्डिंग सब्सिडियरी की रिलेशनशिप है, ठीक है। और यहाँ पे दो कंपनीज और हैं, ये बी लिमिटेड और डी लिमिटेड, इनके बीच में भी कोई रिलेशनशिप स्टैब्लिश हो रही है। B limited is holding of D limited and D limited is subsidiary of B limited. मतलब इन दोनों के बीच में भी, अरे ये क्या हो गया, इन दोनों के बीच में भी, बी और डी के बीच में भी होल्डिंग सब्सिडियरी की रिलेशनशिप स्टैब्लिश हो रही है, है ना। अब एक इंटरकनेक्टिंग रिलेशनशिप भी होती है। इंटरकनेक्टिंग रिलेशनशिप कैसे स्टैब्लिश होगी पढ़ेंगे हम। A company in which holding company controls more than half of voting power at its own, मतलब वो directly more than half shares control कर रही है। अभी वोटिंग पावर मैंने आपको नहीं समझाया है, more than half shares control कर रही है, जैसे 60% शेयर्स उसके खुद के पास है, और together with one और more of its subsidiary company, मतलब मैं खुद 60% शेयर्स होल्ड कर रही हूं या मैं अपनी सब्सिडियरी के साथ मिला के उस कंपनी में, उस टारगेट कंपनी में 50% से ज्यादा शेयर्स होल्ड कर रही हूं। देखते हैं, ए लिमिटेड, आप डी लिमिटेड में कुछ नहीं होल्ड कर रही हूं, आप डी लिमिटेड में कुछ नहीं होल्ड कर रही हो, कर रही हो क्या? Are you holding anything? हाँ या ना बोलो। नो। ए लिमिटेड क्या डी लिमिटेड में कुछ होल्ड कर रही है? नहीं कर रही है। क्या इसकी सब्सिडियरी कुछ होल्ड कर रही है? क्या इसकी सब्सिडियरी कुछ होल्ड कर रही है? हाँ मैम, यहाँ पे ना और सिंपल कर देते हैं। चलो मैं यहाँ पे ये हटाती हूँ, नहीं तो अभी आपको थोड़ा सा वो हो रहा है, कंफ्यूजन हो रहा है। मैं यहाँ पे भी ऐसे ही लिखती हूँ, 60% शेयर्स इन डी लिमिटेड, ठीक है, तो आपको अब सिंपल लगेगा। क्या वो होल्ड कर रही है? The answer is yes ma'am, बिल्कुल कर रही है। तो मतलब ए लिमिटेड अपनी होल्डिंग प्लस अपनी सब्सिडियरी की होल्डिंग ऐड करके चेक करेगी कि क्या एक टारगेट कंपनी में मेरी जो होल्डिंग आ रही है वो मोर देन 50% वोटिंग पावर है या नहीं है। यहाँ पे 60% आ गई, तो A limited is also holding of D limited. समझ में आई बात? समझ में आई बात? पक्का? कोई कंफ्यूजन तो नहीं? एक कंपनी और दूसरी कंपनी, हम दो कंपनी के बीच में रिलेशनशिप चेक करने की कोशिश कर रहे हैं। तो एक अगर हमारी ये होल्डिंग कंपनी या एक कंपनी है, ये कंपनी देखती है क्या मैं इस कंपनी में more than half voting percent hold कर रही हूँ, तो हमने देखा नहीं, ए लिमिटेड डी लिमिटेड में, डी में, डी, डी में नहीं होल्ड कर रही है more than half voting power, पर ये अपनी सब्सिडियरीज की भी होल्डिंग को मिला दे तो वो डी में कर रही है होल्ड, क्योंकि बी लिमिटेड जो इसकी सब्सिडियरी है that is holding more than 50% voting power in D. समझ में आई बात? समझ में आई बात? Subsidiary of a subsidiary is also a subsidiary. ठीक है, समझ में आई बात? सबको क्लियर है? अभी मैं और इसको थोड़ा टेक्निकल करूंगी, धीरे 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 धीरे। Example 4, um, A limited holds 30% shares in B limited. यहाँ पे आपने, अच्छा पता नहीं आपने रेज किया है या नहीं किया, अगर नहीं किया है तो यहाँ पे कंट्रोल ही रहने देना, क्योंकि एक मैं एग्जांपल आपको कंट्रोल का बता रही हूँ और एक मैं आपको शेयर्स का बताऊंगी, और अगर कर दिया है तो भी कोई दिक्कत नहीं है। Holds 52% shares in C Limited. C Limited holds 27% shares in B Limited. मैं थोड़ा सा टाइम दे रही हूँ, टाइम इसलिए दे रही हूँ क्योंकि अगर आप ऐसे ही लिखते जाओगे ना तो शायद आपको वो कॉन्फिडेंस नहीं आएगा। तो ये एक केस है, इसको खुद एनालाइज करो और रिलेशनशिप निकालो जैसे जैसे मैं बता रही हूँ, ठीक है। ए और बी के बीच में आपको रिलेशनशिप निकालनी है कि क्या है, क्या होल्डिंग सब्सिडियरी है या नहीं है, ऐसे निकालनी है, ठीक है। ए और सी के बीच में रिलेशनशिप निकालनी है, क्या होल्डिंग सब्सिडियरी है या नहीं है। सी और बी के बीच में रिलेशनशिप निकालनी है, क्या होल्डिंग सब्सिडियरी है या नहीं है। बस इतना ही निकालो।
सबसे पहला ए और बी के बीच में, ए और बी के बीच में। अच्छा, कुछ बच्चे बोल रहे हैं हाँ, कुछ बच्चे बोल रहे हैं ना, ठीक है, मतलब कंफ्यूजन है, काफी कंफ्यूजन है। सबसे पहले अच्छा निकालो ए और सी के बीच में, इन दोनों के बीच के रिलेशनशिप तो मेरे ख्याल से सबकी सही आनी चाहिए। Yes yes yes, I am getting a unanimous answer. भाई एक कंपनी है, वो दूसरी कंपनी में more than half voting power या more than half shares hold कर रही है, तो ए और सी के बीच में तो होल्डिंग सब्सिडियरी की रिलेशनशिप है। तो मतलब मैं बोल सकती हूँ ए आप होल्डिंग हो और सी आप सब्सिडियरी हो, हाँ या ना? बोल सकती हूँ कि नहीं बोल सकती हूँ? ठीक है मैम। अब दूसरी रिलेशनशिप पे बढ़ते हैं, सी नहीं, पहले ए और बी की रिलेशनशिप के बीच में बढ़ते हैं। ए और बी, ए डायरेक्टली होल्ड कर रहा है थर्टी परसेंट शेयर्स इन बी, है ना, मतलब मोर देन फिफ्टी परसेंट की वोटिंग पावर नहीं है पहले क्लॉज के हिसाब से देखें तो, पहली बात के हिसाब से देखें तो। दूसरी बात हमने देखी, ए तुम प्लस अगर तुम्हारी कोई भी सब्सिडियरी है, तुम्हारी सब्सिडियरी कौन है? सी है, तुम्हारी कोई भी सब्सिडियरी है उसके साथ अगर तुम मिलके भी more than fifty percent voting power hold करोगे इन द टारगेट कंपनी, तो ये भी तुम्हारी सब्सिडियरी कहलाएगी। तो ए की होल्डिंग बी में थर्टी परसेंट और सी की भी तो होल्डिंग है, सी की होल्डिंग बी में ट्वेंटी सेवन परसेंट, तो इसकी टोटल होल्डिंग कितनी हो गई? फिफ्टी सेवन परसेंट। तो क्या ए और बी होल्डिंग सब्सिडियरी है या नहीं है? समझ में आई बात? ध्यान से सुनोगे तो एक बार में समझ में आएगी, अगर कहीं पे भी ट्रैक छूटा तो फिर उलझ के रह जाओगे। समझ में आई बात? हाँ, तो ये भी है, इनके बीच में भी होल्डिंग और सब्सिडियरी की रिलेशनशिप है, ठीक है। देखो subsidiary of a subsidiary is a subsidiary, that is fine, but यहां पे अगर मैं बात करूं तो यहां पे ऐसा नहीं निकलेगा। B limited is not the subsidiary of C limited. समझ रहे हो आप? अरे यार ऐसे समझो, ए लिमिटेड है, सी लिमिटेड है, ठीक है, और ये बी लिमिटेड है। यहाँ पे ट्वेंटी सेवन परसेंट शेयर्स हैं, यहाँ पे फिफ्टी टू परसेंट शेयर्स हैं और यहाँ पे थर्टी परसेंट शेयर्स हैं। सही लिखा है मैंने? कुछ गलत लिखा? सही लिखा है, सही लिखा है।
सही लिखा है। इनके बीच में होल्डिंग सब्सिडियरी क्लियरली स्टैब्लिश होता है, तो इसमें कोई कंफ्यूजन नहीं है। इनके बीच में होल्डिंग सब्सिडियरी नहीं है, पर एक चीज हमें और दी हुई है, वो क्या दिया है कि कोई कंपनी, जब भी हम किसी की चेक करते हैं ना कि आपके पास पचास परसेंट से ज्यादा शेयर्स हैं या नहीं है, जैसे आप हो और आपके फादर हैं, ठीक है, मान लो ये, अम, सन है और ये फादर है, ठीक है, अगर हम देखें कि हम दोनों के पास मिलके कितनी शेयर होल्डिंग है बी में, क्या हमारे पास पचास परसेंट से ज्यादा हो जा रही है? आंसर इज हो जा रही है, हाँ या ना? हो जा रही है कि नहीं हो जा रही है? फादर के पास थर्टी परसेंट शेयर्स हैं एक कंपनी के, बेटे के पास ट्वेंटी सेवन परसेंट शेयर्स हैं एक कंपनी के, तो पूरी फैमिली में टुगेदर मोर देन फिफ्टी परसेंट है या नहीं है? बी लिमिटेड में फिफ्टी सेवन परसेंट शेयर्स हो गए कि नहीं हो गए? मोर देन फिफ्टी परसेंट वोटिंग पावर हुई कि नहीं हुई? समझ में आई सबको बात? पहली चीज हमने अभी तक क्या-क्या कंसेप्ट पढ़ा, हमने सबसे पहली चीज स्ट्रेट अवे पढ़ी कि एक कंपनी में अगर दूसरी कंपनी की मोर देन फिफ्टी परसेंट वोटिंग पावर होती है तो वो दूसरी कंपनी सब्सिडियरी और ये पहली कंपनी होल्डिंग, ठीक है। ये डायरेक्ट होल्डिंग होती है। इनडायरेक्ट होल्डिंग होती है तो वो भी चलती है। इनडायरेक्ट होल्डिंग मतलब you are holding the shares in the target company through your subsidiary. समझ में आ रही है बात? तो मतलब ए लिमिटेड बी लिमिटेड को तब भी अपनी सब्सिडियरी बना सकती है अगर वो इनडायरेक्टली, अ, प्लस अपनी direct holding, indirect holding plus direct holding दोनों को मिला के मोर देन फिफ्टी परसेंट वोटिंग पावर कर ले। इनडायरेक्ट होल्डिंग मतलब through its subsidiaries, direct holding मतलब वो जो डायरेक्टली होल्ड करती है बी लिमिटेड में, वो डायरेक्टली होल्ड कर रही है थर्टी परसेंट, वो अपनी सब्सिडियरी के थ्रू होल्ड कर रही है ट्वेंटी सेवन परसेंट, तो टोटल मिला के कितना हुआ फिफ्टी सेवन परसेंट, विच इज मोर देन फिफ्टी परसेंट। अभी भी किसी को कंफ्यूजन है तो बोलो तो मैं फिर रिपीट करूंगी, अदरवाइज आई एम मूविंग फॉरवर्ड। चलो अभी तो मैंने बताई नहीं है कुछ, अभी मैं और इसमें ट्विस्ट लेके आने वाली हूँ, ठीक है। चलो अगला एग्जाम्पल लिखो, अगला एग्जाम्पल लिखो। A limited has share capital, 2000 shares at the rate of 10 each. कितना हो गया? 20,000. Mister X holds 500 shares of A Limited and B Limited holds 1000 shares of A Limited. Can A Limited be called subsidiary of B Limited? किसने बोला कि लॉ इजी है? चलो सवाल है मेरा आपसे, बहुत इजी सा सवाल है यार, कुछ भी अभी तक ट्विस्ट नहीं लेके आया मैंने इसमें। बी लिमिटेड एक कंपनी है जिसके पास 1000 शेयर्स हैं, एक ऐसी कंपनी के जहाँ पे टोटल 2000 शेयर्स हैं, मतलब आपके पास 50% शेयर्स हैं, है ना। एक कंपनी के पास दूसरी कंपनी के 50% शेयर्स हैं। हमें कितने जरूरी होते हैं होल्डिंग सब्सिडियरी की रिलेशनशिप बनाने के लिए? मोर देन 50। 50.01 होगा तो भी चलेगा, मोर देन 50 लिखा है, 51 नहीं लिखा है कहीं पे भी, ठीक है। तो मोर देन 50% इज नेसेसरी। यहाँ पे मोर देन 50 नहीं हो रहा है, यहाँ पे एग्जैक्टली 50 हो रहा है, तो यहाँ पे हम बोल सकते हैं कि ये सब्सिडियरी नहीं है। पर क्यों मैम मैं फिर से वही चीज आपको बता रही हूँ, क्योंकि अब हम कंसेप्ट एक जो इंट्रोड्यूस करने वाले हैं वो हम इंट्रोड्यूस करने वाले हैं वोटिंग पावर का। वोटिंग पावर, वोटिंग के हकदार किसके पास होते हैं? किसके पास वोटिंग पावर होती है? शेयर होल्डर्स। शेयर होल्डर्स कौन से? इक्विटी शेयर होल्डर्स या प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स? इक्विटी, ठीक है। फिलहाल यहाँ पे लिखते जाओ प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स, पूरा ही लिखती हूँ, preference share holders shall be ignored while computing voting power because preference shareholders do not have right to vote in general. What is voting power? Generally, one share is equal to one vote. किसी कंपनी के मेरे पास दस शेयर, तो मतलब मेरे पास कितने वोट्स हुए? दस वोट। आपके पास सौ शेयर्स, तो आपके पास कितने वोट हुए? सौ वोट्स। तो मतलब अगर यहाँ पे इस कंपनी की हम बात कर रहे हैं, दो हज़ार शेयर्स इस कंपनी ने टोटल इशू किए हैं, मतलब total votes of this company कितने होंगे? दो हज़ार। इसमें से बी लिमिटेड के पास कितने वोट्स होंगे? हजार, क्योंकि उनके पास हजार share. One share is equal to one vote, तो इनके पास हजार शेयर मतलब इनके पास हजार वोट्स। तो हजार वोट्स आउट ऑफ दो हजार votes into hundred also comes out to be fifty percent. तो मतलब वोटिंग पावर कितनी है इनके पास? फिफ्टी परसेंट। क्लियर है? कंफ्यूजन कोई? अच्छा, अब, अब आते हैं थोड़ी सी और बात पे। थोड़ी सी और बात क्या है? थोड़ी सी और बात यह है कि जनरली तो ये होता है, एक अलग सिचुएशन भी होती है जो होती है डी वी आर। किसी को फुल फॉर्म पता है? सुना है कभी D V R? Differential voting rights. Very good, differential voting rights लिख लो, इसके नीचे लिख लो, डिफरेंशियल, डिफरेंशियल वोटिंग राइट्स। मैं आपको दो ऑप्शन देती हूँ। आपने मेरी कंपनी में इन्वेस्ट किया, ठीक है, मैंने आपको कहा भाई एक शेयर, आपने सौ शेयर खरीदे हैं, मैंने कहा आपके पास सौ वोटिंग राइट्स हैं, सौ शेयर्स हैं तो सौ वोटिंग राइट्स हैं। मैं आपको दूसरा ऑप्शन देती हूँ, एक काम करो ना, ये वोटिंग राइट्स छोड़ दो, वैसे भी आपको पता नहीं होता है मेरी कंपनी में क्या चल रहा है क्या नहीं चल रहा है, आप क्या आके डिसीजन लोगे, वोट दोगे, आप वोटिंग राइट छोड़ दो, मैं आपको एक शेयर पे डबल डिविडेंड दूँगी, मतलब सौ शेयर्स तो दुगना डिविडेंड।
तो आप क्या एक्सेप्ट कर लोगे? हो सकता है मैम कर भी लें, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि हम जो छोटे-छोटे शेयर होल्डर्स होते हैं उनको नहीं पता होता है कंपनी में क्या चल रहा है, उनको राइट टू वोट से कोई मतलब नहीं होता है। और कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जिनको अपने वोट्स बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। जैसे बड़े-बड़े जो उस कंपनी को मैनेज कर रहे हैं उनको नहीं लगेगा हमने सारे वोट्स अगर बांट दिए तो भाई ये लोग आके पता नहीं कंपनी में क्या अंडबंड डिसीजन ले लेंगे, हम कंपनी अपने हिसाब से चलाना चाहते हैं। तो वो कभी-कभी ऐसे शेयर्स भी इशू करते हैं जहां पे ऐसा भी हो सकता है कि one share is equal to hundred votes. ठीक है, अब ये बहुत तरीके का हो सकता है, हम इस पे डिस्कशन नहीं कर रहे हैं, ठीक है, हमको आगे बढ़ना है कंसेप्ट में, ठीक है। तो ऐसा भी हो सकता है, this is just an example. DVR का मतलब ये नहीं होता है कि एक share is equal to hundred votes. DVR का मतलब डिफरेंशियल वोटिंग राइट्स, मतलब वोटिंग राइट्स वेरी कर सकती हैं to the general rule of one share is equal to one vote. ठीक, चलो अब आते हैं भाई वापस से इस प्रीवियस एग्जाम्पल पे। या तो आप ना ऐसे लिखो example, if in previous example DVR issued है and one share is equal to two votes, then what will be the total votes in the company and will A Limited be subsidiary of B Limited? दो सवाल, जिसको समझ में आएगा वो खटाखट से कर लेगा। आ, ये क्या चार हजार कैसे है? अच्छा अच्छा, एक मिनट एक मिनट, रुक जाओ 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 रुक जाओ। डीवीआर जो मैंने लिखा है ना, one share is equal to two votes, ये सबके लिए नहीं है बेटा, सबको डीवीआर इशूड नहीं है ऑफ बी लिमिटेड। बस जो बी लिमिटेड के पास शेयर्स हैं वो डिफरेंशियल वोटिंग राइट्स वाले शेयर्स हैं, बाकी नॉर्मल शेयर्स हैं। बस जो बी लिमिटेड के पास शेयर्स हैं वो डिफरेंशियल वोटिंग राइट्स वाले शेयर्स हैं, बाकी नॉर्मल शेयर्स हैं। मतलब, मतलब मिस्टर एक्स के जो शेयर्स हैं 500 शेयर्स हैं, तो हर शेयर पे एक वोटिंग राइट है, मतलब 500 वोट्स। बी लिमिटेड के पास जो शेयर्स हैं 1000, एक शेयर पे दो वोट्स हैं, मतलब टोटल वोट्स हुए 2000। और अदर्स कितने शेयर्स बचे, क्योंकि टोटल शेयर्स कंपनी के पास कितने थे, इन पे भी एक वोट्स है, मतलब 500। तो टोटल वोट्स कितने हुए, 3000 टोटल वोट्स। समझ में आई बात सबको? हाँ या ना? समझ में आई बात? Yes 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 yes. अच्छा, क्या चीज़ फिर से एक्सप्लेन करूँ, क्या नहीं समझ में आई? डीवीआर नहीं समझ में आया कि ये नहीं समझ में आया? अच्छा, नेट चला गया था बेटा, नेट चला गया था तो आप क्लास के बाद में रिपीट कर लेना, ठीक है। तो ये समझ में आई। अब हम निकालते हैं कि क्या बी लिमिटेड के पास मोर देन 50% वोटिंग पावर है या नहीं है। बी लिमिटेड के वोट्स कितने या वोटिंग पावर कितनी, 2000 है ना, 2000 वोट्स हैं। Out of total 3000 votes into 100, तो ये कितना आएगा, कितना परसेंटेज आ रहा है, 66.67, which is more than 50%. So can we say that A Limited is the subsidiary of B Limited? Yes. A Limited is the subsidiary of B Limited. चलो, बहुत खुशी है मुझे देख के कि फटाफट से सारे आंसर सही आ रहे हैं। समझ में आ रहा है सबको, बात समझ में आ गई? चलो, एक बार मैं डेफिनेशन फिर से पढ़ा रही हूँ, ठीक है, और उसके बाद हमें ये लिमिट वाली चीज़ पढ़नी है तो हम उस पर जाएँगे। अब हम इस पूरी डेफिनेशन को पढ़ने के लिए तैयार हो चुके हैं। In relation to any other company, मतलब in relation to its holding, it means a company, एक सब्सिडियरी एक कंपनी ही हो सकती है, कोई इंडिविजुअल नहीं हो सकता है। In which the holding company, मतलब in which the other company जिसके रिलेशन में हम बात कर रहे हैं वो controls the composition of board of directors, या तो वो हमारे बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के कॉम्पोजिशन को कंट्रोल करती है, या फिर और हमारे ऊपर कंट्रोल एक्सरसाइज करती है। How? By वो holding more than half of total voting power. Voting power अब समझ में आ गई है, या तो खुद से डायरेक्टली इधर एट इट्स ओन, या फिर अपनी सब्सिडियरी की होल्डिंग मिला के, और together with one और मोर ऑफ इट्स सब्सिडियरी कंपनीज। ठीक है, अब एक एक वर्ड समझ में आ रहा है डेफिनेशन का। अब आते हैं एक और छोटे से पार्ट पे। इसके बाद ये हमारा लास्ट टॉपिक है आज का, क्योंकि थोड़ा सा हैवी सा कंसेप्ट था, तो इसके बाद सब्सिडियरी के बाद हम आज कोई कंसेप्ट नहीं करने वाले हैं, पर हम सब्सिडियरी को बहुत अच्छे से करने वाले हैं। ठीक है, लिखा है कि provided that such class or classes of holding companies as may be prescribed shall not have layers of subsidiaries beyond such numbers as may be prescribed. ये क्या है? किसी को पता है ये क्या है? लेयर्स ऑफ सब्सिडियरीज बोला है, लेयर्स ऑफ सब्सिडियरीज। किसी को आइडिया है कि रिलायंस की कितनी सब्सिडियरीज हैं? डेढ़ सौ से ऊपर सब्सिडियरी होंगी, बहुत सारी है। तो क्या ऐसा है कि एक कंपनी की दो से ज्यादा सब्सिडियरी नहीं हो सकती है? ऐसा है क्या? नहीं मैम, बिल्कुल भी ऐसा नहीं है। इस मिसकंसेप्शन को आज के आज दिमाग से निकाल दो। दो से ज्यादा सब्सिडियरी हो सकती है, दो लिमिट है, पर किस पे लिमिट है? लेयरिंग पे। अब सवाल ये उठता है कि ये लेयरिंग क्या है मैम, है ना? Any company can not have more than two layers of subsidiaries. पहले यहाँ पे क्या था, पहले यहाँ पे एक स्पेशल टाइप ऑफ कंपनीज होती थी कि इन्वेस्टमेंट कंपनी के ऊपर ही ये रिस्ट्रिक्शन लगाया गया था कि आप ज्यादा लेयर्स नहीं रख सकते हो। अब हर कंपनी के ऊपर है। तो कंपनी क्या है? कंपनी एक्सेप्ट फॉर, एक्सेप्ट हमारी यहाँ पे कुछ एक्सेप्शंस दिए हुए हैं, इनको छोड़ के, जैसे गवर्नमेंट कंपनी, तो गवर्नमेंट कंपनी को सब छूट रहती है, तो गवर्नमेंट कंपनी वगैरह को छोड़ के कोई भी कंपनी की ज्यादा लेयर नहीं हो सकती है, दो लेयर से बियॉन्ड नहीं हो सकती है, दो लेयर तक परमिटेड है, दो लेयर से बियॉन्ड नहीं हो सकती। अब सवाल ये उठता है कि ये लेयर क्या होता है। A limited holds 60% shares in F limited. F limited subsidiary, A limited holding, हाँ या ना? F limited is called as layer 1. F limited holds 70% shares in G limited. G limited भी सब्सिडियरी हुई कि नहीं हुई? सब्सिडियरी ऑफ सब्सिडियरी हुई कि नहीं हुई? ये क्या हुई? लेयर 2।
ठीक है, इसके नीचे और जाते हैं। G limited holds 72% shares in H limited. ये एच लिमिटेड क्या हुई? लेयर 3। ये परमिटेड नहीं है। लिखना, लिखना जरूर और लिख के काटना, ठीक है। इसका मतलब कहीं से भी ये नहीं है कि लेयर 1 में और कंपनीज नहीं हो सकती हैं, बिल्कुल हो सकती हैं। You may also hold, uh, 52% shares in B Limited. This will also be called as layer 1 only. You may also hold 100% shares. अब 100% शेयर्स बताऊंगी तो अभी आप थोड़ा सा और कंफ्यूज हो जाओगे, बट इट्स ओके। ये, ये जाने दो, मैं किसी दिन आपको ऐसे ही बता दूंगी, because this is not something which you should know according to your syllabus, तो मैं एक्स्ट्रा ज्ञान नहीं दूंगी, बता दो। चलो ठीक है, जिसको सुनना है उसके लिए मैं बता देती हूँ, और जिसको नहीं भी सुनना है ना, मतलब अगर नहीं समझ में आए तो लोड मत लेना, ठीक है। यहाँ पे ऐसे करके ऊपर लिख लेना नॉट इन सिलेबस, ठीक है, और उसके बाद मैं बता दे रही हूँ। बता दो मैम, नींद नहीं आएगी कसम से। ऐसा ये सत्य वचन है कि जो नींद आपको एक थ्योरी क्लास में आती है वो नींद नींद की गोली खाने के बाद भी नहीं आती है। मोस्टली मैम थर्ड केस में टैक्स सेविंग में यूज होता है। हाँ? होली ओन्ड सब्सिडियरी का यहाँ पे एक कंसेप्ट मैं आपको बता रही हूँ। Although I tell you what wholly owned subsidiary is, और ये आपको पता होना चाहिए इवन फॉर एग्जामिनेशन पर्पस, पर मैं एक दो चीज़ यहाँ पे बता रही हूँ। मान लो 100% शेयर्स होल्ड कर रहे हैं इन सी लिमिटेड, ये हो गई wholly owned subsidiary, holds 60% shares in D limited. अब ये होती है हमारी लेयर 1। मैम ये लेयर 1 क्यों नहीं है? ये लेयर 1 इसलिए नहीं है क्योंकि wholly owned subsidiary is exempted, ठीक है। तो होली ओन्ड सब्सिडियरी यहाँ पे जब आती है तो लेयरिंग उसके बाद से काउंट होती है। फिलहाल इसमें डीप कंसेप्ट और भी बहुत ज़्यादा है, बट, uh, इतना आप समझ लो तो काफ़ी है। इन ई लिमिटेड ये हमारी हो गई लेयर 2।
What is wholly owned subsidiary, जिसको हम बोलते हैं डब्ल्यू ओ एस। क्या है होली ओन्ड सब्सिडियरी? सब्सिडियरी क्या होती है? H limited, S limited. H limited भाई मोर देन 50% शेयर्स भी हम बोल सकते हैं, क्योंकि नॉर्मल केसेस में one share is one vote, तो शेयर होल्डिंग और voting power will be the same. Exceptional cases में शेयर होल्डिंग और वोटिंग पावर अलग होती है जब डीवीआर आता है पिक्चर में, जो नॉर्मल केसेस में नहीं आएगा, पर मैंने आपको समझा दिया है, उस एक्सेप्शनल सिचुएशन के लिए भी आप तैयार हो, है ना। तो एच लिमिटेड अगर एस लिमिटेड के मोर देन 50% शेयर्स होल्ड करता है तो इसको हम बोलते हैं कि ये सब्सिडियरी हो गई। एच लिमिटेड अगर एस लिमिटेड के 100% शेयर्स होल्ड करता है तो इसको हम बोलते हैं कि होली ओन्ड सब्सिडियरी हो गई। ठीक है। प्रॉब्लम, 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 ये क्या है? एक पब्लिक कंपनी है भाई, पब्लिक कंपनी में मिनिमम नंबर ऑफ मेंबर्स कितने होने चाहिए? सात, सेवन। तो अगर सारे के सारे शेयर्स सिर्फ एच लिमिटेड होल्ड कर लेगा तो इसमें मेंबर कितने होंगे? एक। तो आपने पब्लिक कंपनी कैसे बनाई, है ना? प्रॉब्लम हो जाएगी कि नहीं? प्रॉब्लम हो जाएगी। तो ऐसी सिचुएशन में क्या होता है, एच लिमिटेड अपने एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, छः नॉमिनी को अपॉइंट करता है। ये सब लीगल होता है, ठीक है, ऐसा नहीं है कि पर्दे के पीछे टाइप का कुछ काम हो रहा है, सब लीगल है, ठीक है। ये एक एक शेयर होल्ड करते हैं। कितने शेयर हो गए इनके? छह, मतलब सिक्स परसेंट या जो भी आप समझ लो, छह शेयर समझ लो, जो भी बेयर मिनिमम हो पाता है, एक एक शेयर होल्ड करते हैं। और बाकी अगर हम सौ शेयर की बात कर रहे हैं तो बाकी नाइन्टी फोर शेयर्स किसके पास होंगे? इसके पास होंगे। <coughs> Just for the sake of compliance of law, ठीक है। तो हमें ये आपकी अंडरस्टैंडिंग के लिए है और ये हमें ध्यान में रखना है कि होली ओन्ड सब्सिडियरी का मतलब क्या होता है, जब हंड्रेड परसेंट स्टेक होता है तो। हंड्रेड परसेंट स्टेक कैसे होता है, क्योंकि बच्चों के मन में ऑब्वियसली कंफ्यूजन आता है। अगर प्राइवेट लिमिटेड की आप बात कर रहे हो तो वहां पे दो ही मेंबर्स चाहिए, ठीक है।
नहीं, प्राइवेट भी हो सकती है। होल्डिंग सब्सिडियरी का कंसेप्ट कहीं से भी पब्लिक कंपनी के केस में रिस्ट्रिक्टेड है ऐसा नहीं है, प्राइवेट कंपनीज भी हो सकती है, ओपीसी नहीं हो सकती, वो मैंने आपको बता दिया है, ठीक है। तो अगर प्राइवेट कंपनी आप, अ, एक्वायर कर रहे हो, वो आपकी होली ओन्ड सब्सिडियरी है, तो वहां पे एक ही नॉमिनी अपॉइंट करना पड़ेगा, क्योंकि दो ही मेंबर्स की रिक्वायरमेंट है, मिनिमम नंबर ऑफ मेंबर्स टू ही चाहिए, है ना। तो बात समझ में आई इतनी? क्या लिखा है? प्रोवाइडेड दैट सच क्लास और classes of holding companies as may be prescribed. तो यहाँ पे all companies, all types of companies, क्या प्रिस्क्राइब्ड है? ऑल टाइप्स ऑफ कंपनीज। हर types of companies shall not have layers of subsidiaries beyond such number as may be prescribed. What is prescribed? Two. यहाँ पे लिख लो, अच्छा यहाँ पे लिखा हुआ है, जाने दो। No company other than the following companies shall have more than two layers of subsidiaries. मतलब हर कंपनी के ऊपर ये रिस्ट्रिक्शन लगा है कि आप दो लेयर ऑफ सब्सिडियरी से ज़्यादा नहीं होल्ड करोगे। इसमें चार एक्सेप्शंस फॉल करते हैं। चार एक्सेप्शंस कौन से हैं? बैंकिंग, एनबीएफसी, इंश्योरेंस और गवर्नमेंट। जिसको अभी नहीं पता है कि एनबीएफसी क्या होता है, डोंट वरी, धीरे धीरे आपको मैं बता दूंगी, पता चल जाएगा। इंश्योरेंस कंपनी पता है आपको, बैंकिंग कंपनी पता है आपको, गवर्नमेंट कंपनी पता है आपको, है ना। गवर्नमेंट कंपनी की भी डेफिनेशन हम पढ़ेंगे तो और अच्छे से समझ में आ जाएगी। इतनी बात क्लियर है? आज हमने बहुत हेवी कंसेप्ट पढ़ा है एक सब्सिडियरी कंपनी का, which is very important for your examination perspective. बहुत क्वेश्चंस इससे पूछे जाते हैं, ठीक है। तो आई होप आप लोगों को ये चीज़ समझ में आई है। अब आज का होमवर्क क्या है? यहाँ पे छोटा छोटा सा इलस्ट्रेशन दिया हुआ है, तीन, जो हमने बड़े आराम से मक्खन की तरह किया है। इससे भयंकर इलस्ट्रेशन हम कर चुके हैं, पर ये आपको चेक करना है, पढ़ना है, ठीक है, कि ये आप कर पाते हो या नहीं कर पाते हो, ठीक है। होली ओन्ड सब्सिडियरी मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है, which is extra shots of knowledge, right, you know this, okay. This is the definition that we have done. दो होमवर्क मैं आज के दे रही हूँ। एक ये जो इलस्ट्रेशन कभी भी क्या, एक minute, I think there is some question. A limited has 51% of shares of B, but B has DVR make more voting right than 51% and कभी भी अगर डीवीआर इशूड है तो हम वोटिंग राइट्स को ही कंसिडर करते हैं, वोटिंग पावर को ही कंसिडर करते हैं, ठीक है। वोटिंग पावर मतलब यही है कि one share is equal to one vote in normal situation, और अगर डीवीआर है तो अकॉर्डिंगली जो भी वोटिंग पावर कंप्यूट होगी वो, ठीक है। आपसे डीवीआर के सवाल कम पूछे जाएंगे, but you have to be just prepared for that, क्योंकि वोटिंग पावर का मतलब वही होता है, तो वोटिंग पावर आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। ज्यादा हाई चांसेस यही रहते हैं कि आपसे शेयर कैपिटल से ही प्रोपोर्शन में पूछा जाता है, तो इट इज सिंपल, ओके।
दो होमवर्क आज का, पहला होमवर्क ये इलस्ट्रेशन और दूसरा homework everyone has to write the definition of subsidiary company. Subsidiary company की क्या करनी है, डेफिनेशन लिखनी है। कैसे लिखेंगे मैम, पढ़ लिया है हमने, जो आपको याद आए आपको वो लिखना है। Company in which holding company controls the composition of board of directors और, ठीक है, तो जो लैंग्वेज आपके दिमाग में आए which makes sense, उसका मतलब नहीं बदलना चाहिए। लिखो और उसको दो तीन बार पढ़ो, फिर कंपेयर करो कि हमने क्या लिखा है। तो ये आपका होमवर्क है, लिखना ही लिखना है एक बार, और जो इलस्ट्रेशन है वो करना ही करना है, apart from whatever revision you do. Okay, अच्छा अब देखो कंफ्यूजन एक आया है फिर से बच्चों के मन में, और इसका जवाब आप लोग दोगे। एक बच्चा बोल रहा है कि मैम रिलायंस की 150 से प्लस सब्सिडरी आपने ऐसा कहा और लिमिट तो दो है, तो ऐसा कैसे? बेटा लेयरिंग पे लिमिट दो है, कभी भी ऐसा नहीं कहा मैंने कि एक से ज्यादा सब्सिडियरी नहीं हो सकती है। सब्सिडियरी की लेयरिंग पे लिमिट है। एक कंपनी में पचास क्या पांच सौ हजार कितनी भी सब्सिडियरीज हो सकती है एक कंपनी की, पर फिर उस सब्सिडियरी की सब्सिडियरी, फिर सब्सिडियरी की सब्सिडियरी, फिर सब्सिडियरी की सब्सिडियरी, इसको बोलते हैं लेयरिंग, और लेयरिंग पे लिमिट है। ठीक है, चलो आई थिंक, uh, इतनी बातें क्लियर हैं। एक क्विक रिकॉल बस एक ही चीज का, private company, public, sorry public company नहीं, ओपीसी और सब्सिडियरी। बताओ किसी को याद है? 68, 68, 68, प्राइवेट 868। ओपीसी का एक्चुअली इसमें वन पर्सन होता है, बट इसमें फॉर्चुनेटली अनफॉर्चुनेटली जो भी आप बोलो सेक्शन नंबर टू आ जाता है। मतलब नाइंसाफी सा समझ सकते हो या याद रख सकते हो कि ये ऐसा ही है। देखो ये अल्फाबेटिकली हमेशा होगा, तो ओपीसी पहले आएगा, प्राइवेट कंपनी बाद में आएगा और सब्सिडियरी उसके भी बाद आएगा। ये आता है सिक्सटी टू, सिक्सटी टू, प्राइवेट आता है सिक्सटी एट। और अगर मैं बोलूं पब्लिक तो पब्लिक क्या बाद में आएगा कि पहले आएगा? और बाद में आएगा, क्योंकि पी आर और पी यू अल्फाबेटिकली, अब ये तो समझाने की जरूरत नहीं है ना, समझ रहे हो ना मैं क्या बोल रही हूँ। ये आता है सेवेंटी वन और सब्सिडियरी आता है एट्टी सेवन। ठीक है, homework to learn, clear? I think we are good to wrap up the session. आज का ये क्लास हम यहीं पे वाइंड अप करते हैं। Hope you all have understood the same.